लोग हैं आप में से जो ग्रेड फर्स्ट के लिए हैं? आप अकेले हैं, ठीक है, और स्टूडेंट्स भी हैं। आप चार लोग ग्रेड सेकंड के लिए हैं। चलो दोस्तों, आपका इंग्लिश के क्लास में मैं स्वागत करता हूं। ये जो आज वाली क्लास की हम बात करेंगे ना, इसमें सिलेबस एनालिसिस पे हम लोग एक्चुअली बात करेंगे। चार लोग आप ग्रेड सेकंड के हैं और एक आप ग्रेड फर्स्ट के हैं। आप दोनों ग्रेड फर्स्ट के हैं ना, स्कूल लेक्चरर के लिए, ठीक है। आपको ध्यान होगा कुछ सिलेबस हमारा कॉमन है, है ना। स्पेशली जो ग्रामर का जो जो आपका कोर्स है वो ऑलमोस्ट सिलेबस सेम है। ग्रेड सेकंड में ज़्यादा ग्रामर है और ग्रेड फर्स्ट में ग्रामर जो है वो कम है। उसमें फिर ग्रामर के अंदर पोर्शन की अगर हम बात करें तो लेटर राइटिंग, प्रेसी राइटिंग और वो सब जुड़ जाता है और लिटरेचर का पोर्शन ज़्यादा है। अच्छा, आप में से कितने ऐसे लोग हैं जिन्होंने एम ए इंग्लिश में किया हुआ है? ग्रेड सेकंड आप दोनों ने किया हुआ है, है? रनिंग में चल रही है, बी एड हो चुका आपका और एम ए चल रही है। कौन सा ईयर है? फर्स्ट ईयर है। और आप लोग फर्स्ट ईयर है, ठीक है। आप कर रहे हैं एम ए या आप इस बार करेंगे अपना, मतलब फर्स्ट ईयर ही मान सकते हैं, ठीक है। तो आप एलिजिबल नहीं है अभी, है ना। अगर एग्जाम अगर लेट होता है तो बात अलग है। तो हम लोग क्या सोच रहे हैं कि बैच जो कॉमन होगा ना, पोर्शन वो कॉमन करते रहेंगे और ग्रेड फर्स्ट के फिर स्टूडेंट को एक घंटा पहले बुला करके एक घंटा एक्स्ट्रा रोक करके उनका सिलेबस अलग से शुरू कर देंगे। एक डेढ़ घंटा कॉमन क्लास चलती रहेगी, दो घंटे करीब, एक घंटा एक्स्ट्रा रह जाएगी और वो ऐसा कुछ रखेंगे क्योंकि स्टूडेंट कम है तो थोड़ा जब जुड़ जाएंगे तो फिर दोनों बैच को सेपरेट भी कर देंगे। बहुत सारा सिलेबस सेम है, यानी कि मान लीजिए कि लगभग लगभग आपकी सौ घंटे क्लास तो सेम ही है। आपके सिलेबस पे बात कर लेते हैं, क्या क्या सिलेबस आपका है और किस तरह से हम पढ़ेंगे, क्या क्या टॉपिक पढ़ेंगे, वो आपसे राय और ले लेंगे। टाइमिंग की भी थोड़ा अगर इश्यू है तो वो भी हम लोग डिस्कस कर लेंगे। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं स्कूल लेक्चरर के जो आपका सिलेबस है, पेपर सेकंड में आता है इंग्लिश का, इसमें एक सौ पचास क्वेश्चंस हैं, है ना। अच्छा, पीपीटीज के थ्रू आप नहीं पढ़ना चाहेंगे I think, जैसे हम लोग ऑफलाइन क्लास में पढ़ते हैं बोर्ड पे, वैसे ही पढ़ना ज़्यादा सही रहेगा। कुछ टॉपिक ऐसे हैं जो हम लोग उसके थ्रू पढ़ लेंगे, जो चीज़ें वैसी हैं। बाकी मोस्ट ऑफ the time हम लोग जो है ना, ये आप ही मान लीजिए एक सिंपल बोर्ड है, इसी पे लिख के पढ़ेंगे, जैसे हम पढ़ते हैं वो उसी से पढ़ेंगे। पीपीटीज के थ्रू ज़्यादा नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि वो थोड़ा सा ऑफलाइन में मज़ा नहीं आता उस चीज़ का, ठीक है ना, वो आप बेफिक्र रहिए। एक सिलेबस का डिस्कशन हम आज कर लेते हैं। एक सौ पचास क्वेश्चंस रहेंगे आप ग्रेड फर्स्ट की अगर हम बात करें, इसमें ये तीन सौ मार्क्स ये आपकी इंग्लिश है, बहुत बड़ा इसका रोल है, मतलब पूरा ही अगर ग्रेड फर्स्ट आप करना चाहते हैं, ग्रेड सेकंड में भी सेम चीज़ है, वहां पे भी एक सौ पचास क्वेश्चंस आने वाले हैं और तीन सौ मार्क्स का है।
बट ग्रेड सेकंड में क्या है कि जो ग्रेड जो फर्स्ट पेपर आप लोगों का, उसमें जी के है, उसमें साइंस नहीं है, उसमें मैथ्स नहीं है, उसमें रीजनिंग नहीं है। ग्रेड सेकंड में आपको ये फायदा है। ग्रेड फर्स्ट में क्या है कि आपको मैथ्स भी पढ़नी होगी, आपको साइंस भी पढ़नी होगी, आपको रीजनिंग पढ़नी होगी। और ग्रेड फर्स्ट में लेकिन एक दिक्कत हो रहा है कि जो वन ट्वेंटी जो वन फिफ्टी क्वेश्चन है हमारे ग्रेड फर्स्ट में, इसमें जो पहले होता आया था इस बार थोड़ा चेंज किया। इस बार जो पेपर आया था ऑलमोस्ट ट्वेंटी क्वेश्चंस जो है ना आपके साइकोलॉजी के होते हैं। ग्रेड फर्स्ट की बात कर रहे हैं क्योंकि आपको भी आगे देना ही है, तो एक बार समझ सकते हैं क्या चीज़ है। ट्वेंटी क्वेश्चंस जो होते हैं वो साइकोलॉजी के होते हैं। It's it's psychology, ध्यान रखना साइकोलॉजी नहीं होता। आपने पढ़ा होगा फोनेटिक्स, अगर आपने पढ़े हो, एल ओ जी वाई हमेशा क्या साउंड देता है? लजी देता है। Sociology, psychology, biology, it's लजी, L O ji Y हमेशा लजी होता है। तो इस बार जो अभी पेपर आया ना ग्रेड फर्स्ट का आपका, उसमें ट्वेंटी क्वेश्चन नहीं दिए इन्होंने साइकोलॉजी के, पंद्रह सोलह क्वेश्चन देके रह गए हो। तो वो कोई बात नहीं, वो कुछ किसी पोर्शन का वेटेज कई बार कम कर देता है, किसी का ज्यादा कर देता है, बट ऑलमोस्ट ट्वेंटी क्वेश्चन रहते हैं। इस बार जो पेपर हुआ उसमें थोड़ा सा इन्होंने कम कर दिया। और आपने दिया था किसी ने पेपर ग्रेड फर्स्ट का? आपने दिया था? आपने देखा होगा जो पोस्ट ग्रेजुएशन का उसमें एक पोर्शन आता है जिसमें बर्थडे पार्टी और वेस्टलैंड, वेस्टलैंड पोएम है, पढ़ी हो आप लोगों ने टी एस इलियट की, उसमें टेन टेन क्वेश्चन दे दिए उसने, तो उसका पोर्शन क्या है उसने ज्यादा बढ़ा दिया और यहां से पोर्शन थोड़ा क्या कर दिया उसने, कम कर दिया। बट ठीक है, आ, ये थोड़ी सी बात हुई कि कितने क्वेश्चंस आते हैं, कैसे क्या रहता है। चलो अब इसका जो ग्रेड फर्स्ट का स्कूल लेक्चर सिलेबस है उसके तीन चार इन्होंने पार्ट बांट रखे हैं। इसका फर्स्ट पार्ट बात करें तो ये पार्ट कॉमन है ग्रेड टू के लिए और ग्रेड वन के लिए, ये वाला पोर्शन कॉमन है, आप सब जानते होंगे। आर्टिकल्स ग्रेड सेकंड में भी है, आर्टिकल ग्रेड फर्स्ट में भी है, डिटर्मिनर्स ग्रेड फर्स्ट में भी है, डिटर्मिनर्स ग्रेड सेकंड में भी। तो ये हम लोग शुरुआत भी शायद यहीं से कर सकते हैं ताकि दोनों कॉमन पढ़ सकें। आपके भी सिलेबस शुरू में ये दे रखा है, तो हम शुरुआत करेंगे डिटर्मिनर्स की, इसी का एक पार्ट होता है आर्टिकल्स, ठीक है ना। तो हमारी जो पहली क्लास होगी वो डिटर्मिनर्स पे करेंगे, उसको बढ़ाते हुए आगे आर्टिकल चलेंगे। ग्रेड सेकंड में फिर आप ये स्टूडेंट के थोड़ा दिमाग में रहता है कि सर पहले मैं नाउन प्रोनाउन वो सिखा दी जाए, ठीक है ना, क्योंकि वो पार्ट्स ऑफ स्पीच है, तो उसकी क्लास भी मैं साइड बाय साइड आपकी एक घंटा अलग से वो लेते रहेंगे, ताकि एक घंटे पहले बुला लेंगे, ग्रेड फर्स्ट वालों को एक घंटे बाद में रोक लेंगे और एक क्लास कॉमन रह जाएगी अपनी, या फिर शुरू में एक बार इसको पढ़ लेंगे, फिर जैसे स्टूडेंट और जुड़ जाएंगे तो अपन वो क्लास शुरू कर देंगे। बट एनीवेज सबसे पहले आपको डिटर्मिनर्स और आर्टिकल्स ये दोनों जगह पे है, इनमें कहीं कोई वो नहीं है। दूसरा टेंसेस, ग्रेड फर्स्ट की बात करें ना तो इनमें से पांच क्वेश्चन आए थे अभी, फाइव क्वेश्चन, दस नंबर के आर्टिकल डिटर्मिनर्स, दस नंबर के ग्रेड फर्स्ट में। टेंसेज में से भी पांच क्वेश्चन आए, फिर ट्रांसफॉर्मेशन मतलब सेंटेंस का रूप चेंज करना, अर्थ वही रह जाता है, उसके तरीके बदलना। इसमें आप लोगों के पास डायरेक्ट इनडायरेक्ट है, जिसको आप रिपोर्टेड स्पीच भी कहते हैं, ठीक है ना, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट और इनडायरेक्ट से डायरेक्ट। आज के लिए बहुत होने लगा होगा, आपने देखा होगा ग्रेड थर्ड का एग्जाम इनडायरेक्ट स्पीच देता है, क्या बनवाता है आपसे, वो डायरेक्ट बनवाता है। पैसिव दे करके एक्टिव, क्योंकि बहुत बोर हो चुके हैं इतने साल, दो हज़ार ये मान लीजिए दस से पेपर आ रहे हैं, आरपीएससी पेपर बना रही है, तो सेम है, एक्टिव सेंटेंस दे करके पैसिव पूछता है, तो थोड़ा चेंज कर दिया इन्होंने, पैसिव दे करके एक्टिव, इनडायरेक्ट दे करके डायरेक्ट। इसलिए दोनों वाइस वर्सा होता है, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट भी पूछ सकता है और इनडायरेक्ट से आपसे डायरेक्ट भी पूछ सकता है। फिर एक होता है एक्टिव पैसिव, एक्टिव से पैसिव और पैसिव से एक्टिव, ठीक है ना। और एफर्मेटिव सेंटेंस को नेगेटिव बनाना, नेगेटिव को एफर्मेटिव बनाना, एफर्मेटिव से इंटरोगेटिव बनाना, इंटरोगेटिव से एफर्मेटिव बनाना, एक टॉपिक ये है। और एक है simple to compound and complex. ये सब ट्रांसफॉर्मेशन के हैं, ठीक है ना सारे। और इसमें से टोटल लगभग लगभग आपके फाइव क्वेश्चंस थे स्कूल लेक्चरर। बहुत सही से इन्होंने पोर्शन बना के पांच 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 क्वेश्चन दिए, तो यहाँ तक फाइव, टेन और फिफ्टीन। और आप लोगों के लिए अच्छी बात क्या है, ग्रेड सेकंड वालों जब पढ़ोगे आप ये, तो आपका ग्रेड फर्स्ट की तैयारी भी साथ साथ में हो जाएगी। ये सारे टॉपिक ग्रेड फर्स्ट में भी हैं और ये सारे टॉपिक ग्रेड सेकंड के अंदर भी हैं, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद ऑक्सिलरीज और मॉडल्स। ये जो टॉपिक है एक्चुअली ये भी ग्रेड सेकंड में है। ग्रेड सेकंड में मॉडल्स अलग से भी दिया हुआ है और ग्रेड सेकंड में ऑक्सिलरीज टॉपिक एक अलग से दिया हुआ है। वर्ब टॉपिक एक्चुअली वहां पे वर्ब मीन्स इसमें दो तरह की वर्ब हो सकती हैं, प्राइमरी ऑक्सिलरीज और एक मेन जो होती है। प्राइमरी मीन्स जिसमें आप ये जो हेल्पिंग वर्ब्स आती हैं इसको आप मान सकते हैं, उसमें भी फिर हेल्पिंग वर्ब में दो पार्ट होते हैं, एक प्राइमरी और एक मॉडल ऑक्सिलरीज। प्राइमरी के अंदर बी की फैमिली, इसमें is am are was were आता है अगर आपको ध्यान हो। हैव की फैमिली जिसमें हैज है और हैड होते हैं, और एक डू की फैमिली जिसमें do does और डिड होते हैं। तो ग्यारह तो वो हो गई और तेरह मॉडल्स हो। ग्रेड फर्स्ट में स्कूल लेक्चरर में वो केवल मॉडल्स पे ही क्वेश्चन पूछता है, बी पे, is M R पे, वॉज वर पे, इन पे ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछता। लेकिन ग्रेड सेकंड में चूंकि आपके सिलेबस में पार्ट ऑफ स्पीच है, तो पार्ट ऑफ स्पीच में क्या है, noun, pronoun, verb, adjective, adverb, preposition, conjunction, वो सारे पढ़ने पड़ेंगे आप लोग। लेकिन ये तो पढ़ना ही पढ़ना है। मॉडल्स के क्वेश्चन तो वहां पर भी, ये मान लीजिए चार पांच क्वेश्चन मॉडल्स के वहां पर भी आते हैं, और यहाँ पर भी पर्टिकुलर इसके पांच क्वेश्चन थे। इस बार जो अभी जो लेटेस्ट पेपर हुआ है ना सिलेबस चेंज होने के बाद, मैं उस पर बात कर रहा हूँ। तो फाइव क्वेश्चन यहां से हैं, प्रपोजिशन के भी फाइव क्वेश्चन। प्रपोजिशन जानते होंगे आप, इन, ऑन, अपॉन, ठीक है ना, ये सब प्रपोजिशन है। और जो ऑक्सिलरीज और मॉडल्स है, मॉडल में वो can, could, may, might, ये सब होते हैं। तो फाइव क्वेश्चन आपके यहाँ से है और फाइव क्वेश्चन आपके यहाँ से, तो टोटल ये सब में से देखो आप फाइव फाइव क्वेश्चन है, सिक्स अब तक अपने फाइव टॉपिक हो गए। तो फाइव मीन्स फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव questions की बात कर रहा हूं मैं, मल्टीप्लाई बाई टू, पचास नंबर की ग्रामर यहां तक हो चुकी है।
Twenty five multiply by two, और ये सब आपके ग्रेड सेकंड में भी है। फिर आ जाओ फ्रेजल वर्ब्स और ईडियम्स। ईडियम्स जैसे कि इस बार आया था, आपको ध्यान होगा गिफ्ट ऑफ the gab, ये पहले भी आ चुका एग्जाम में। गिफ्ट ऑफ the gab जानते हैं कोई क्या होता है गिफ्ट ऑफ the gab? शाबाश, जो है ना जिनमें आर्ट ऑफ स्पीकिंग होती है, जैसे teachers generally have gift of gab, Modi has gift of gab. कभी भी किसी भी टॉपिक बुलवा लो, गजब की उसके अंदर आर्ट है। तो जिसमें बोलने की आर्ट होती है, एडवोकेट्स, पॉलिटिशियंस, टीचर्स, प्रोफेसर्स, ये सब जो बहुत अच्छे बोलते हैं उनके अंदर गिफ्ट ऑफ गैब होता है। और ये आरपीएससी ने कई बार क्वेश्चन पूछ लिया, कई बार क्वेश्चन पूछ लिया इसके ऊपर। ऐसे ईडियम्स आपके दे देता है और उन पे क्वेश्चंस वो पूछता है। फ्रेजल वर्ब्स, फ्रेजल वर्ब जैसे कि एक वर्ब होती है, ठीक है ना, और उस वर्ब के साथ में कोई प्रपोजिशन या कोई एडवर्ब लगा देता है। तो जैसे ये लगा दिया आउट, पुट आउट। ईडियम और फ्रेजल वर्ब दोनों की खास बात होती है कि इनके वर्ड मीनिंग अलग होते हैं, वर्ड मीनिंग, लिटरल मीनिंग अलग होते हैं, लेकिन इनके रियल मीनिंग अलग निकल कर आते हैं, जिसको हम बोलते हैं मेटाफोरिकल मीनिंग, एक अलग निकल के आता है। जैसे गिफ्ट ऑफ गैप, या जब हम बात करें once in a blue moon, एक मुहावरा है once in a blue moon. अभी आपके बीट अबाउट the Bush आया, ग्रेड थर्ड में देखा होगा आपने, अभी विवाद भी चल रहा है कि बीट अबाउट the Bush होना चाहिए कि बीट अराउंड the Bush होना चाहिए, ठीक है ना। तो ये सब ईडियम्स होते हैं। अब बीट अबाउट the Bush यानी पीटना, अबाउट the Bush झाड़ी के बारे में पीटना, कोई मतलब ही नहीं निकला। लेकिन बीट अबाउट the Bush मतलब होता है घुमा फिरा के बात करना, राउंड अबाउट मैनर में बात करना। शाब्दिक अर्थ अलग होता है और वास्तविक अर्थ उसका क्या होता है, अलग होता है। तो इसे आप लोग क्या कहते हैं, ईडियम। और फ्रेजल वर्ब भी ऐसे होते हैं, देखना आप, पुट यानी क्या होता है दोस्तों, वर्ड मीनिंग क्या होता है पुट का, रखना, और आउट यानी बाहर। अब आप चूंकि इंग्लिश के स्टूडेंट हैं और आने वाले टाइम में आप इंग्लिश के टीचर बनने वाले हैं और आप बच्चों को पाठ पढ़ाएंगे, इंग्लिश से हिंदी कराएंगे, ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड पढ़ाते हैं अपने यहाँ तो जनरली, तो आप उसकी ट्रांसलेशन करवाओगे और आप इसकी ट्रांसलेशन क्या कर दोगे, पुट आउट, बाहर रख दो। जैसे किसी ने कहा please put out the lamp, और आपने अगर वहां अर्थ करवा दिया कि इस प्लीज लैम्प को बाहर रख दो, तो अर्थ का अनर्थ हो जाएगा। पुट आउट का मतलब क्या होता है शायद जानती हैं आप। आप चलो मैं थोड़ा सा आपसे इंट्रोडक्शन भी ले लूं। क्या नाम है आपका? बबीता दुर्गावत। आपका क्या नाम है? दिगेश्वरी, ठीक है। ज्योति मीणा आप मेरे कॉन्टेक्ट में थी। सचिन शर्मा, हेमंत सिंगल, ठीक है। तो आप बताइए, आपने बता दिया, दोनों बता दिया, कोई और बताना चाहेगा पुट आउट?
इसका मतलब मुझे लग रहा है सब फ्रेशर्स ही हैं ना, पहली बार कोचिंग कर रहे हैं शायद, और पहली बार तो ना ऑफलाइन करनी भी चाहिए, ये मेरा भी मानना है, अगर आप कर सकते हो तो कर सकते हो तो। अच्छी बात क्या है दोस्तों, ये सभी लोगों के लिए, ये क्या है, आप तो जुड़े हुए ही हैं, स्टूडेंट कुछ ना लाइव भी जुड़े हुए हैं अपने से, वो भी कोर्स लेंगे। एक बहुत अच्छी बात है जो मैं आप मैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन, अगर आप आप में से कितने लोग जो पहले जानते हैं मुझे, अच्छा अब लगभग तीनों जानते हैं, आप दोनों पहली बार देख रहे हैं आप लोग ना, ठीक है, तीन जानते हैं आप लोग। टू थाउजेंड टेन से मैं परिष्कार कोचिंग में पढ़ा रहा हूँ। इस बार भी इंग्लिश का बैच मैंने ही वहाँ लिया, grade first grade second. S M S coaching सुना होगा आप लोगों ने, राजपूत सभा भवन, वहाँ भी एक बड़ा इंस्टीट्यूट है, वहाँ भी मैं इंग्लिश पढ़ा रहा हूँ। और यहाँ पे भी काफ़ी सालों जुड़े हुए हैं, लेकिन ऑनलाइन मैंने केवल यहीं काम किया। अगर आपने ऑनलाइन जाके देखना, आज वीडियोस आपको कुछ दिखेंगे ग्रेड फर्स्ट के, ग्रेड सेकंड के। तो ऑफलाइन और ऑनलाइन ना आज तक मेरी क्लासेस में एक नहीं था, एक नहीं था। अब यहाँ फायदा क्या होगा कि आप ऑफलाइन आ रहे हैं, आप किसी दिन मान लो नहीं आ पाए तो ये क्लास रिकॉर्डेड आपको मिल जाए। हम बहुत कुछ करने वाले हैं आपके लिए, बहुत कुछ। अब आज हम बात कर रहे थे, यहाँ के डायरेक्टर है और हम बात कर रहे थे कि जैसे इस बार भी होगा, मैं आप अभी रिजल्ट्स आपके सामने आएंगे, आप पढ़ते रहोगे, रिजल्ट्स आएंगे, बच्चे भी आपसे मिलवाऊंगा मैं यहाँ पे, जो लोग पहले सेलेक्ट भी हो चुके हैं उनका हो जाएगा इस बार ऐसा। हाँ, बहुत सारे स्टूडेंट लग चुके हैं, मतलब इतने बड़े इंस्टीट्यूट पढ़ा रहे हैं, कई सालों से पढ़ा रहे हैं, तो सभी नहीं के लगते हैं, तो कोई दिक्कत आती नहीं है। आप में से बहुत सारे लोग हो जाएंगे इस बार, हम लोग ना बहुत अच्छे और तैयार हो जाएंगे। उसके लिए मैं आपको बताऊंगा, वीडियो देखना आप, ठीक है ना, पूरा मैंने उसे बता रखा है। आज ही मैं आपको, आप ग्रुप में जुड़ जाना, पूरा वीडियो देख लेना, बहुत अच्छे ढंग समझाया, दस मिनट का वीडियो है, पूरा समझ में आ जाएगा किस कैटेगरी में कितना क्या है। चलो क्या बात कर रहे थे हम लोग, आपको एक फायदा मिलने वाला है इस क्लास से। आप ऑफलाइन तो आ ही रहे हैं पढ़ने के लिए, ऑनलाइन इसका एक पूरा बैकअप आपको यहाँ आपके मोबाइल पे आपको मिल जाएगा, आप देख सकते हैं उसको आराम से। और हो सकता है कि हम आपके साथ रिकॉर्डेड क्लास भी डाल दें, जिसके लिए हम लोग टेन थाउजेंड एट थाउजेंड हम लोग कोस्ट करते हैं। मेरे एक लगभग दो सौ सड़सठ बच्चों ने, दो सौ सरसठ स्टूडेंट ने पिछली बार हमारा ग्रेड फर्स्ट और ग्रेड सेकंड का कोर्स खरीदा है यहाँ से। बहुत सारे, खासकर वो स्टूडेंट जो गवर्नमेंट जॉब लगे हुए हैं, वो यहाँ पढ़ने के लिए नहीं आ सकते, वो ऑनलाइन ही पढ़ सकते हैं, कि मजबूरी है। आप लोग आ सकते हो तो आपको ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों चीज़ें यहाँ मिल जाएंगी। हर टॉपिक का आपको टेस्ट मिलेगा। प्रिपरेशन खत्म हो गई ना जिस दिन, उसी दिन आपको उसका टेस्ट की तैयारी करके लानी। अगले टॉपिक खत्म, हर टॉपिक के टेस्ट पेपर बने हुए, वो आपको यहाँ क्लास में हर टॉपिक टेस्ट, हर टॉपिक का टेस्ट, ठीक है ना। इस बार तो जैसे पहले हम फिगर ऑफ स्पीच और पार्ट्स ऑफ इसके फिगर ऑफ स्पीच के और जो लिटरेरी फॉर्म्स हैं उनके टेस्ट कॉमन लेते थे ना, लिटरेरी टर्म्स का एक टेस्ट हो जाता था। अब आपने देखा होगा ग्रेड सेकंड में इस बार डिवाइडेशन कर दिया उन्होंने, ओनोमोटोपिया पे तीन चार क्वेश्चन पूछ लिए, इस पे तीन चार क्वेश्चन पूछ लिए। तो मैं इस बार सोच रहा हूं कि ओनोमोटोपिया पे कितने क्वेश्चन बन सकते हैं, पांच दस बीस, वो टॉपिक खत्म कराया उसी दिन टेस्ट, हर टॉपिक का टेस्ट, जितने टेस्ट दे लोगे ना आप वो।
आप ग्रेड फर्स्ट वाले मैकबेथ पे आपको डेढ़ सौ दो सौ क्वेश्चन ये क्लास में कुछ बचेगा ही नहीं, ठीक है ना। एज you like it पूरा पढ़ के उसके ऊपर डेढ़ सौ दो सौ क्वेश्चन, समझ रहे हैं आप लोग। और मेरी बुक भी है एक इंग्लिश की, आप शायद आपने पढ़ी है बता रहे हैं, तो उसमें तो हर टॉपिक के चार चार सौ पाँच पाँच सौ क्वेश्चन मेरे नाम से के टी सर इंग्लिश करके है, ठीक है ना, वो मैं लास्ट बता दूंगा आप लोगों को। मतलब सब कुछ आपके पास अवेलेबल रहेगी जी, आपको केवल पढ़ना है, कहीं कुछ देखने की जरूरत नहीं है। इंग्लिश में सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी केवल मेरी रहेगी, आपको जो दिया जाए ना पढ़ने के लिए वो पढ़ना है, उस एक्सपीरियंस से मैं आपको कह रहा हूँ। बहुत मजा आने वाला है। आपकी सारी प्रॉब्लम सब मेरी प्रॉब्लम होंगी, जो पहले स्टूडेंट पढ़ चुके हैं उनसे आप जब फीडबैक लेंगे, आप उनसे लेंगे, आप जिन साथियों से आप लेकर आए होंगे, तो आपको मतलब कहीं कोई चिंता करने की जरूरत नहीं रहेगी। ये सब चीजें कंट्रोल में है। अच्छी बात, आप शुरू में आ गए, आपने इंग्लिश में एक ईडियम सुना होगा, प्रोवर्ब एक्चुअली में, an early bird catches the worm. बहुत अच्छा ईडियम है, an early bird catches the worm. मतलब ईडियम तो नहीं कहेंगे, प्रोवर्ब है, पूरा सेंटेंस है ना, तो प्रोवर्ब कहते हैं इसको हम लोग। जो पहले आता है ना वो पहले पाता है, अच्छा पाता है। यकीन मानना कि तीन चार महीने क्लास रहेगी अपने, है ना, तीन चार महीने में कोर्स पूरा होता है, इतना आप मेंटली प्रिपेयर है ना कि चार महीने हमें सर को देने हैं। बट उसके बाद इतने ही महीने, लगभग छह महीने आपको ना घर पे रिवीजन के लिए मिलने चाहिए एग्जाम से पहले। अधिकतर स्टूडेंट क्या होता है, वैकेंसी आने के बाद आते हैं, जब टाइम ही केवल तीन चार महीने का होता है, तो फिर वो क्लास भी जल्दी सर जल्दी कराओ जल्दी कराओ, पूरा ढंग से नहीं हो पाता, रिवीजन करने का टाइम नहीं मिलता। ग्रेड फर्स्ट वालों को तो एज you like it पूरा ड्रामा है, वो पूरा पढ़ना पड़ेगा। वेस्टलैंड साढ़े चार सौ लाइन की कविता है, चार सौ तैंतीस लाइन की, चार सौ चौंतीस लाइन की कविता है, वो पूरा पढ़ने के लिए आपको टाइम चाहिए, तीन बार पढ़ना पड़ेगा तब जाके वो पोएम अच्छे ढंग से समझ में आएगी आपको। तो आप जल्दी आए, अच्छे आपने फैसला लिया है, रेगुलर आप कंटिन्यूस बने रहेंगे, ठीक है ना, तो बहुत मजा आने वाला है। खूब सारे क्वेश्चंस करेंगे, एक नहीं दो दो पेपर कर लेंगे। यहाँ जुड़े हुए हैं, कोर्स खत्म भी हो गया, किस दिन लाइव आया मैंने बता दिया भाई आज प्रिपरेशन पे टेस्ट होगा, जो यहाँ पेपर कर चुके हैं ना उससे अलग पेपर मिलेगा आपको वहाँ, तो आपकी तैयारी पूरी अच्छी से होती रहेगी। हाँ जी, वो सब हो जाएगा। आप जब डेली पढ़ोगे, तैयारी करोगे, याद करोगे, अगले दिन जब पूछना पड़ेगा आपको, मतलब पूछूंगा तो आपको याद करना पड़ेगा। टेस्ट होगा तो जो चीज पढ़ाई जा रही है उसको याद कर लेना, बस बहुत है, जो पढ़ा रहे हैं उसको याद कर लेना आप। फ्रेजल वर्ब्स और ईडियम समझ गए। अब पुट आउट का मतलब क्या होता है, आप सबने बताया बाहर रखना, लेकिन मीनिंग ये नहीं है, इसका मतलब होता है आग बुझाना, मतलब ये याद करने पड़ेंगे और बहुत यूज होता है। Put out the lamp, put out the fire, इतना इंपॉर्टेंट फ्रेज है। आप इंग्लिश के स्टूडेंट्स होकर के आपने चीज फ्रेज याद नहीं किया, इसका मतलब कभी याद नहीं, मतलब आपने कभी यूज नहीं किए।
हाँ, तो वो कभी याद होंगे, कब याद होंगे जब इनको आप यूज करना शुरू कर दो। आप इंग्लिश के स्टूडेंट हैं, try to speak in English. और ये ना इनको ये जो ईडियम्स और फ्रेजेस है ना, पता नहीं क्यों इसको हम लोग वजन मानते हैं। वजन मत मानो इनको बहुत। जैसे मैं बताऊं आपको ऑनेस्टली, मैं ना आजकल वेब सीरीज देखता हूँ नेटफ्लिक्स पे, अभी ज्यादा ऑफलाइन क्लासेस भी नहीं है, शाम को डेढ़ दो घंटा देखना है मतलब। और पहले क्या, जब हम आपकी तरह थे, हम लोग देखते थे उसको हिंदी में। अभी ना भाई हिंदी में देखोगे तो आती है अपने को, इंग्लिश में देखो उसको आप। उसमें कल एक मैं मूवी देख रहा था, उसमें अकिलिस हील, जो कई बार ईडियम आ चुका आपके, अकिलिस हील वो उसमें आता है। अकिलिस बहुत इंपॉर्टेंट है। अब वो पूरी फिल्म देख लिया आपने, अकिलिस हील मतलब दुखती रग, वीक पॉइंट। अब उसमें अकिलिस ना होमर के जो ओडेसी है, जो होमर का इलियड जो एपिक है, उसका मेन कैरेक्टर है वो। और उसको एक वरदान मिला हुआ था कि वो नहीं मर सकता, बहुत बड़ा योद्धा था वो। लेकिन जो हीरो होता है उस, उसका दूसरा जो हीरो होता है वो उसके एक एरो मारता है जो उसके हील पे जाके लगता है और उसको मर जाता है। तो उसकी कमजोर नस क्या रही? हील, कमजोर वीक पॉइंट, अकिलिस हील से याद रख लो आप, आपको जिंदगी भर मुहावरा याद रहेगा। रीट के अंदर आया पिछली वाली रीट में, इससे जो पिछली वाली रीट थी ना उसमें अकिलिस हील क्वेश्चन आया हुआ है। पहले तो पेपर भी एक ही होता था, इस बार तो अलग अलग उसमें शिफ्ट में अलग अलग पेपर हुए थे। तो अकिलिस हील ऐसे याद रह जाएगा आप लोग। तो ये यूज करो लाइफ में, आप न्यूज़पेपर पढ़ो, आप आप ड्रामा पढ़ो इंग्लिश के अंदर, आप इंग्लिश में पोएम्स पढ़ो, उसमें चीजें आती हैं। हम चार महीने साथ रहेंगे, चीजें आपको याद हो जाएंगी। मैं आपको बताऊंगा कि आप आज से ही ना ईडियम याद करना शुरू कर सकते हैं। जो एग्जाम में आए हुए सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन है ना, वो जाके आज पढ़ लो आप। उसमें मैंने तरीके बताए हैं, आज जाके देख सकते हो आप कि सर हमने दस ईडियम याद कर लिया आपके कहने से, याद ही हो गए हमारे को। और क्या, इसलिए तो आए हो आप लोग। घर पे वो चीज पढ़ाई होती नहीं है, रूटीन बनता नहीं है, अब आपको रूटीन बन जाएगा वो। आप घर खुद पढ़ सकते हो, लेकिन वो है ना कि चीज आप जैसे ना उनका याद नहीं रहता, आप में क्षमताएं हैं बट इनको क्या है कि ये बिल्कुल एब्स्ट्रैक्ट चीजें हैं। जब तक इनको आप एब्स्ट्रैक्ट बना के रखोगे ना, अमूर्त, ये याद नहीं रहेंगी। जिस दिन को आप कॉन्क्रीट बना लोगे, जिनको जिस दिन से इनको आप लाइफ में यूज करना शुरू कर दोगे ना, ये आपको याद हो जाएंगे। तो अब आप क्या करो, घर जाके आज लाइट जब बंद करो ना, तो स्विच ऑफ the light मत सोचो। आप क्या सोचो मन के अंदर, put the lamp out, put the light out. मन में सोच लो, बोलो मत भले ही चाहे, आपको याद हो जाएगा। ये परंपरा अपनाओ, ये आप प्रैक्टिस करो, उसके बाद चीजें आपको याद हो जाती है। लाइफ में यूज करना शुरू करो, सबसे बढ़िया इसका यही है। चलो ये इस पे फाइव क्वेश्चन थे इस बार भी ग्रेड फर्स्ट के अंदर। आगे बात करते हैं रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। It means आपको यहां पर क्या देगा दोस्तों, वो एक पैसेज देगा।
एक पैसेज देगा आपको और उस पैसेज में से पांच क्वेश्चन देगा, जनरली ऐसा होता है। उस पैसेज को पढ़ना है, समझना है और उन क्वेश्चंस को पढ़ना है, समझना है, उनके आंसर्स ढूंढने हैं और फिर टिक लगाना है चार में से क्वेश्चन। ये पैसेज अच्छी बात है, पांच में से मान लो आपको तीन क्वेश्चन तो इजीली आ ही जाएंगे, दो क्वेश्चन में थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा कि उसका ना इसका टाइटल क्या होना चाहिए, इसके अंदर इसका सेंट्रल आइडिया क्या है, उसके लिए पूरा पैसेज आपको समझ में आना चाहिए। बट अच्छी बात क्या है कि क्वेश्चन भी सामने और आंसर भी सामने ही है। ये आपको ध्यान होगा टेंथ ट्वेल्थ में जब थे हम लोग, पैसेज ने सबसे ज्यादा मदद करी थी हमारी पास होने के अंदर, ध्यान है आप लोगों को? वो तो इंग्लिश तो बाद में लिया आपने, बट सबसे ज्यादा मदद करी थी, पहले दो दो तीन तीन पैसेज भी आते थे, तो ये वापस आपकी हेल्प करेगा, ठीक है ना। अभी देखो ये ग्रेड फर्स्ट के टॉपिक हैं जो ग्रेड सेकंड में नहीं, सेवन टॉपिक, यानी कि इसमें पांच क्वेश्चन थे, thirty five marks, thirty five question same है, कहीं कोई डिफरेंस नहीं है, यानी कि सत्तर नंबर का काम तो दोनों बैच का क्या है, ग्रेड फर्स्ट का और ग्रेड सेकंड का कॉमन रहेगा। ये तीनों टॉपिक ग्रेड फर्स्ट में है, ग्रेड सेकंड में नहीं है। लेकिन अगर आप कभी एग्जाम देते हैं सीटी का, एल डी सी का, जूनियर अकाउंटेंट का, अगर आपने कभी सीट का एग्जाम दिया हो तो वहां पर ना ये ये वाली चीज आती है, लेटर राइटिंग, इसके क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है ना, ये क्वेश्चन आते हैं। ये ग्रेड सेकंड में नहीं, लेकिन आपको नहीं पढ़ने पड़ेंगे, ये ग्रेड फर्स्ट वालों को ही पढ़ने पड़ेंगे। अब इसके बाद हम बात करते हैं पार्ट सेकंड। ये ग्रेजुएशन लेवल का है, जो आपने ग्रेजुएशन में जो पोएम्स, ड्रामा जो पढ़े होंगे उस पर है। जैसे ये एट पोएम्स हैं जो पोएट्री, मतलब है ना, पोएट्री वाला पद्य भाग है, पोएट्री वाला। इसमें मिल्टन का ऑन his blindness, जो पिछला जो वो था, इन सब पोएम्स में से दो दो क्वेश्चन लगभग पूछता आइडिया, किसी में तीन पूछ लिया तो किसी में एक पूछ लिया, लेकिन ऑन एन एवरेज क्या रहता है इसमें टू टू क्वेश्चन। इस बार इन्होंने थोड़ा कम पूछा, इनमें से ये पोर्शन थोड़ा कम कर दिया और नाइन क्वेश्चन ही पूछे, है ना, नाइन क्वेश्चन ही पूछे इनमें से, बाकी इनमें से टेन क्वेश्चन पूछने चाहिए उसको, टेन ट्वेल्व ऐसे क्वेश्चन पूछने चाहिए थे। बट ठीक है, फिर भी आप ये मानो कि पिछली बार हो सकता है उसने नया पेपर नए सिलेबस बनाया था तो कुछ गड़बड़ कर दी होगी, बट आप ये मानो कि लगभग लगभग एक पोएम में से कितने क्वेश्चन आने चाहिए, टू क्वेश्चन आने चाहिए। मोटा मोटा आइडिया ये है अपना। मिल्टन की ऑन his blindness, ये मैंने यूट्यूब पर भी डाल रखी है क्लास, ई जेनिथ के ऐप पर आपको मिल जाएगी, बहुत अच्छे ढंग से पढ़ा रखी है, तीनों पार्ट हैं इसके क्वेश्चन आंसर सहित में, वहां पे आप देख सकते हैं। जॉन डन की go and catch a falling star, इसका भी एक पार्ट शायद डाला हुआ है वहां पे, बहुत अच्छी पोएम है, पढ़ के मजा आएगा आपको। बाकी आपको सब ऐप पे मिल जाएंगी बाद में ना, वह इतना डाल नहीं सकते अपन लोग। वर्ड्सवर्थ की डैफोडिल्स, ये भी डाला हुआ है, देखा होगा आपने, बहुत ही खूबसूरत तरीके से हमारे पोएम पढ़ा रखी है अपन ने। शैली का ये यहाँ पे कोलोन आना जरूरी है, इधर ना कोलोन बोलते हैं इसको, पंक्चुएशन मार्क्स का भी नॉलेज होना चाहिए, इसको कोलोन कहा जाता है, इसको आप सेमी कोलोन कहते हैं, किसको हाइफन कहते हैं, किसको डैश कहते हैं, ये सब भी पता होना चाहिए, बट एनीवेज यहाँ जरूरत नहीं है उसकी। शैली का ode to the west wind बहुत अच्छी पोएम है, थोड़ी सी डिफिकल्ट भी लोग मानते हैं इसको, सेवेंटी लाइन्स हैं इस पोएम के अंदर, अच्छी पोएम है। शैली की, पीबी शैली की ode to the west. Keats का ऑड ऑन ग्रेशन अर्न, ठीक है ना, ये भी ऑड है, ऊपर वाला भी ऑड है। ब्राउनिंग, रॉबर्ट ब्राउनिंग का my last duchess, my last duchess पढ़ी होगी आपने, ग्रेशन पढ़ी थी। इस पोएम को कौन सा फॉर्म नाम देंगे हम लोग my last duchess को, क्या कहेंगे इसको? क्या ये एपिक है, क्या ये कोई लिरिक है, कोई ऑड है? ड्रामेटिक मोनोलॉग, ड्रामेटिक मोनोलॉग बहुत बहुत मतलब ये एक अच्छा रूप जो इसने सब ज्यादा इसमें एक्सपर्ट यही था। जब इन पोएम्स पढ़ोगे ना बड़ा मजा आएगा। मतलब मैं तो कह रहा हूं कि अगर आप आ गए हो और आपको लगता है कि यार एक दो महीने एक्स्ट्रा लग रहे हैं या टाइम तो लग ही रहा है, हम तो दोनों कोर्स कर जाते हैं। वो भी हमने प्लान बना रहे हैं कि दोनों कोर्स कर सकते हो आप, एक मतलब आप आए और आपने दोनों चीज पढ़ के चले गए, क्योंकि यहाँ वापस आना सबसे कठिन है अपने शहर छोड़। सब जयपुर के ही हैं आप लोग, पांचों लोग? आप बाहर से पढ़ने के लिए आए हैं अभी, आप भी बाहर से हैं, आप जालोर से हैं। जालोर के तो काफी सारे बच्चे अब जुड़ेंगे, देखना अभी बहुत सारे बच्चे और आने वाले हैं। एक हीना करके लड़की है जालोर की, वो मेरे पास ग्रेड सेकंड में पढ़ी थी। अब लोग काफी, मैंने अब तक बोला नहीं एक्चुअली अपने स्टूडेंट्स को कि अब आपको आ जाना है कल से, जब उनको बोलेंगे तो वो सब स्टूडेंट आएंगे, ये बैच आपका अच्छा बनने वाला है। चलो, निसिम इजिकल, इसने नाइट ऑफ the scorpion ये पढ़ी होगी आपने ग्रेजुएशन में। अलग अलग एक्चुअली आपने अलग अलग यूनिवर्सिटी से किया होगा ना, तो सबका यूनिवर्सिटी का अलग अलग सिलेबस रहता है। ये भी बहुत छोटी सी सरल सी पोएम है, बहुत इजीली आपको एक दिन में समझ में आ जाएगी। कमला दास का dance of the eunuchs, eunuchs जानते हैं आप? यूनक्स बोलते हैं इसको, eunuchs, dance of the eunuchs क्या होता है ये? हाँ, हिंजड़े जैसे आप कहते हैं, या फिर आप उसको बोल सकते हैं किन्नर बोल सकते हैं हिंदी में, ठीक है ना, शुद्ध हिंदी में बोला जाए तो थोड़ा अच्छा सोफिस्टिकेटेड वर्ड है वो। हाँ, तो वो जो है उसको यूनक्स कहते हैं। और कमला दास की पोएम है, कमला दास इस तरह की पोएम के लिए फेमस थी। वैसे तो ये इसका जो कंटेंट था ना जनरली वो ऐसा था कि ये कैंडिड थी और बहुत ज़्यादा अपने बारे में बताती थी। इवन जो अपनी जो मैरिड लाइफ थी इसकी, सेक्सुअल लाइफ थी इसकी, उसके बारे में भी काफ़ी लिखती है। अगर आपने इसकी my story autobiography पढ़ी हो या वो लुकिंग ग्लास पढ़ा हो इसका, मतलब एक, एक तरह से रिवोल्यूशनरी थी। चलो इसकी एट पोएम्स हैं देखो, जिसमें ये सिक्स पोएम तो हैं अपने वेस्टर्न पोएट्स की और दो ये इंडियंस की हैं, निसिम इजिकल और कमला दास की। एट पोएम्स हैं, ज्यादा नहीं, दो दो दिन में, एक एक दिन में ये पूरी पोएम्स होने वाली हैं, तो कुछ ज्यादा समय लगेगा नहीं इन चीजों के अंदर। अब बात करते हैं ड्रामा। दो ड्रामा है, दोनों ही शेक्सपियर के हैं, एक तो मैकबेथ है और एक एज you like it. इन दोनों में डिफरेंस पता है वो क्या है? मैकबेथ में और एज you like it में डिफरेंस क्या है?
ध्यान नहीं है, दोनों ड्रामा है, ये ट्रेजेडी है और ये कॉमेडी, दोनों का फ्लेवर अलग अलग है। इसमें मरना काटना दुख ये सब होगा, हीरो लास्ट में मर जाएगा, हीरोइन मर जाएगी लास्ट में, मैकबेथ मर जाएगा। एज you like it में सब कुछ लास्ट में अच्छा अच्छा हो जाएगा, सब लोग जो रोमांटिक कपल्स थे उन सब के लास्ट में शादियां हो जाती, बहुत बढ़िया, सब कुछ अच्छा अच्छा हो जाता है। तो ये कॉमेडी है एज you like it, और ये मैकबेथ एक ट्रेजेडी है। दोनों ही किसने लिखी है? शेक्सपियर ने लिखी है, ठीक है ना। तो ड्रामा आपको पढ़ने पड़ेंगे, खासकर जो स्कूल लेक्चर की तैयारी कर रहे हैं, इनको हम पूरा पढ़ेंगे यहाँ पे क्लास के अंदर, है ना। इनके जो जितने भी मेन मेन लाइन्स है ना वो सब हम पढ़ेंगे यहाँ पर, फिर इस पर खूब सारे क्वेश्चंस करेंगे। इसके जो मेन पॉइंट्स है जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं उसके कुछ पेजेस आपको मिलेंगे, जिससे आप उससे पढ़ोगे और पूरा उससे सारा कुछ कवर हो जाएगा, ठीक है ना। दो प्रोज हैं, प्रोज मतलब ये कह सकते हो कि एसेज हैं, दो ऐसे हैं, एक बेकन का और एक लैम का। बेकन जिसका पूरा नाम फ्रांसिस बेकन है, बहुत अच्छा लिखता है, मतलब he is known as father of essays, English essays के फादर है, ठीक है ना, फ्रांसिस बेकन। मतलब मैं इनका दीवाना हूं कह सकता हूं। एक एक लाइन, एक लाइन में इसकी आपको डायरी में लिखने का मन करेगा, कोट करने का मन करेगा, इतना अच्छा लिखता है Francis Bacon. Of studies, of love, of marriage, लगभग लगभग सारे जितने भी हमारे इश्यूज हैं ना लाइफ के, उन सब पे बात करता है। शॉर्ट लिखता है, बहुत शॉर्ट लिखता है, अच्छा लिखता है। ऑफ स्टडीज, पढ़ाई के बारे में है, पढ़ाई कैसे करनी चाहिए, पढ़ाई से क्या क्या फायदे होते हैं, पढ़ाई करने से कौन कौन सी बीमारियां दूर हो जाती हैं, उन सब पे बात करता है। छोटा सा लिखता है, खूब सारी बातें कह जाता है। और चार्ल्स लैम, ये चार्ल्स लैम है, अलग अलग एज है, ये एलिजाबेथन एज का है और ये रोमांटिक एज का है, ठीक है ना। चार्ल्स लैम, इसका आपने पढ़ा होगा in praise of chimney sweeper, जो चिमनियां साफ करते हैं और चिमनियों के अंदर घुस के अंदर उसे काली जो उसकी जो सूट होती है, काली जो ना चिमनियां होती हैं जो धुआं निकलता है, उनको साफ करने वाले लोग होते हैं। तो उनके ऊपर इसमें पैथोज भी है, दुख भी है, थोड़ी कॉमेडी भी है, हंसी मजाक भी है। बहुत लंबा चौड़ा ये वाला, तो ये छोटा सा है। ये इम्पर्सनल है। अब देखो जो बोल दिया ना चीजें मैंने, इसमें क्वेश्चन बने हुए हैं। ये इम्पर्सनल है, ये पर्सनल है। ये पर्सनल, इसमें चार्ल्स लैम खुद भी होता है, मैं जा रहा था, मैंने ऐसे देखा, यहाँ मैं कहीं नहीं आता, आई वी कहीं नहीं आता ऊपर वाले में। दो अपने प्रोज है, देख रहे हो आप, बिल्कुल एक फ्लेवर की चीजें अलग अलग। कभी ड्रामा पढ़ रहे हो, ड्रामा में कभी ट्रेजेडी पढ़ रहे हो, कभी कॉमेडी पढ़ रहे हो। सिलेबस जानबूझ के ऐसा बनाया है कि आपको हर फ्लेवर मिले। प्रोज, दो अच्छे प्रोज मिल गए, एक पर्सनल और एक इम्पर्सनल। अच्छा सिलेबस बनाया हुआ है, दो हज़ार दस से ये सिलेबस चल रहा है, चेंज नहीं किया क्योंकि इसमें अच्छी चीजें हैं। फिक्शन, फिक्शन क्या होता है दोस्तों?
novel. Fiction मतलब नॉवल, इमेजिनेटिव होते हैं, कहानी थोड़ा छोटा रूप होता है, शॉर्ट स्टोरी, वो नॉवल का फिक्शन का छोटा रूप होता है, बट वो भी फिक्शन ही होता है कहीं ना कहीं। जो स्टोरी, शॉर्ट स्टोरी जो आपने रीट में पढ़ा होगा, आपके प्री में रीट, अब तो प्री हो गया वो, उसमें फिक्शन में वो शॉर्ट स्टोरीज दे रखा है उन्होंने। तो इसमें क्या है कि इमेजिनरी कैरेक्टर्स होते हैं, इमेजिनरी कहानी होती है, ओरिजिनल नहीं होता कुछ। इसमें दो हैं आपके, एक तो हार्डी, थॉमस हार्डी का the mayor of Casterbridge, बहुत अच्छी बड़ा नोवेल है, और एक आर के नारायण का the vendor of sweets, ये इंडियन है आर के नारायण, ठीक है ना। वेंडर ऑफ स्वीट्स माली और जगन की कहानी है, बाप बेटे की कहानी है। जगन फादर होते हैं, माली उसका बेटा होता है, उनकी स्वीट्स की दुकान होती है, उस पर कहानी है। जो लोग ग्रेड फर्स्ट के हैं वो पढ़ेंगे इस चीज़ को, ठीक है ना। ये हो गया डी पोर्शन। ई की बात करें, देखो ये वाला बी पोर्शन में अभी तक कोई चीज कॉमन नहीं है ना, अपने सेकंड पार्ट में कोई चीज कॉमन नहीं है अभी तक अपने। ये अब कॉमन चीजें आ गई यहाँ तक, तो ये पूरी चीजें कॉमन है, इसमें कोई एक दो पॉइंट अलग है जो ग्रेड सेकंड में अलग है और ग्रेड फर्स्ट में अलग, एक दो चीजें, बाकी ऑलमोस्ट सेम है। ये तो है लिटरेरी फॉर्म्स। लिटरेरी फॉर्म्स मतलब जो लिटरेचर में कविताएं वगैरह ना कुछ अलग अलग फॉर्म्स की होती हैं, अलग अलग तरीके होते हैं उनको लिखने के। कोई फोर्टीन लाइंस की होती है, सोनेट बोल दिया, कोई बहुत लंबी चौड़ी होती है, कई कई उसके अंदर पार्ट होते हैं, दस बारह बारह पार्ट होते हैं। जैसे कि होमर ने जो इलियड लिखा, ओडिसी लिखा, उसको आप एपिक कहते हैं। सोनेट अलग चीज होती है, लिरिक अलग चीज होती है। तो ये जो है ना ode, elegy, ballad, sonnet, epic, gothic, ये नया जोड़ा है अभी, एलिग्री, ये सब लिटरेरी फॉर्म्स है। ग्रेड फर्स्ट में भी है ऑलमोस्ट और ग्रेड सेकंड में भी है। फिर ये है कुछ फिगर ऑफ स्पीच जो आपने शायद रीट में भी पढ़ी होंगे, जो पहले एग्जाम दिया हो, ग्रेड सेकंड, ग्रेड सेकंड दिया आपने एग्जाम, आपने दे रखा है, आप दोनों ने दे रखा है, आपने नहीं दिया, ग्रेड सेकंड दिया ना, इस वाला दिया होगा आप लोगों ने। Simile, metaphor, personification, irony, hyperbole, onomatopoeia, synecdoche, oxymoron, ये सब है। कोई जानता है आप में से सिमिली क्या होता है? अगर हम एक क्लास में बात करें तो एक दो शब्द बोलें तो बताइए। क्या नाम, हिमांशु नाम क्या होता है? हेमंत। ये तो हिंदी बता दी, होता क्या है मतलब, कैसे पहचानते हो क्या, इसकी कोई एक लाइन बोलनी है केवल हमारे। हाँ, एज लाइक, इनसे दो डिसिमिलर थिंग्स में कंपेयर करते हो। कंपेयर होता है, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, टू डिसिमिलर थिंग्स। दोनों चीजें क्या होती हैं, अलग अलग होती है। आपको देखने में लगेगा इनमें कैसे कंपेयर हो सकता है। एक प्रेमिका में और एक फ्लावर में कंपेयर कर दिया, जो आपके ग्रेड फर्स्ट में क्वेश्चन आया अभी। रॉबर्ट बर्न्स का एक सेंटेंस है, my love is like a red red rose.
अभी ग्रेड फर्स्ट में आया क्वेश्चन, आप देखा हो तो, my love is like a red red rose, तो my love यानी my beloved, उसकी कंपेयर किससे कर रहा है वो? रेड रोज से कर रहा है। अब तो रोज और आ, जो बिलव्ड है, क्या वो सेम चीजें हैं क्या? बिल्कुल डिस्टिंक्टली डिफरेंट थिंग्स, बिल्कुल साफ साफ लग रहा है अलग अलग चीजें, but at least one common point, कोई एक कॉमन पॉइंट जरूर होता है उनके अंदर, एंड उनमें अगर कंपेरिजन की जाती है with the help of like as, simile होता है। जब दोबारा पढ़ेंगे तब भी इतना पढ़ेंगे, बट फिर भी देखना उसको आधा घंटा पढ़ेंगे हम लोग, लेकिन उसका सार यही है, समरी यही है। मेटाफर और सिमिली दोनों एक दूसरे के बहन भाई हैं, इनमें भी कंपैरिजन होता है, बट इसमें क्या है, लाइक और एज। जैसे आपने कहा कि Ram is like a lion, lion नहीं होता ध्यान रखना, that is lion. Ram is like a lion simile है, राम is a lion वो मेटाफर, रूप दे दिया आपने उसको, वो मेटाफर। पर्सोनिफिकेशन, जब कोई थिंग, जब कोई एनिमल, एब्स्ट्रैक्ट थिंग जब किसी आ, मानव की तरह बिहेव करती हैं, ह्यूमन बींग्स की तरह बिहेव, उनमें अंदर एट्रीब्यूट्स आ जाते हैं, उन्हें क्या कहते हैं आप? पर्सोनिफिकेशन कहते हैं। आयरनी मतलब ये एक तरह से ड्रामेटिक आयरनी और आयरनी होती है, आप कहते कुछ और उसका मतलब कुछ और निकलता है, हंसी मजाक वगैरह के लिए यूज करते हैं। हाइपरबली मतलब बढ़ा चढ़ा के बात करना, अतिशयोक्ति, एग्जैगरेशन, ओवर स्टेटमेंट, जैसे ten thousand star, ten thousand daffodils, दस हजार डैफोडिल थे वहां पे, ठीक है ना, इस तरह की बातें करना, बढ़ा चढ़ा के बात करना। ओनोमोटोपिया क्या होता है? हाँ, ध्वनि, कोई साउंड होता है ना, उसको इंग्लिश वर्ड बना देना। धड़, कोई चीज ऊपर से गिरी, धड़ की आवाज आई, और धड़ आपने एक अंग्रेजी शब्द बना दिया टी एच यू डी। बिल्ली बोली म्याओ, और आपने एक शब्द बना दिया एम आई ए डब्ल्यू, म्याओ म्याओ। ये म्याओ क्या है? ओनोमोटोपिया है। कई बार क्वेश्चन आता है। Quack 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 quack, बतख के बोलने की आवाज, क्यू यू ए सी के, ये ओनोमोटो। और यही क्वेश्चन बनेगा, चाहे देखोगे आप, अरे यार ये तो पढ़ के आ गए हम लोग, आज तो सर ने कई बात तो बता दी मेरे को, वैसे बता दी। क्वैक क्वैक ओनोमोटोपिया है, ठीक है ना। आ, बहुत सारे वर्ड्स है, ड्रिंग ड्रिंग, ट्रिंग ट्रिंग, बज बज, हिस, ये सब क्या है? ओनोमोटोपिया है। सिनकडकी, सिनकडकी जब कोई चीज किसी दूसरे को रिप्रेजेंट करती है उसको आप सिनकडकी कहते हैं। जैसे आ, आपने कहा क्राउन राजा को रिप्रेजेंट करता है, इनको आप सिनकडकी कहते हैं। ऑक्सीमोरॉन मतलब जब दो ऑपोजिट वर्ड को साथ में लिख देते हो आप, है ना, दो ऑपोजिट वर्ड्स को। जैसे आपने कहा स्वीट पेन, स्वीट पेन बोलते ना, ये तो मीठा दर्द है बाबूजी, लोग बोलते हैं इस तरह, तो मीठा दर्द है। आपको दर्द मीठा हो सकता है क्या?
लेकिन स्वीट पेन ये ऑक्सीमोरॉन। तो पोएट्स इस तरह के फिगर ऑफ स्पीच, अलंकार यूज करते हैं और उनकी भाषा ना शानदार हो जाती है। ये ज्वेलरी है, ये ये खूबसूरत बनाने के तरीके हैं लैंग्वेज को। जब आप ऐसे बोलते हो ना, एक तो आपने कहा Ram is a brave boy, और आप एक आपने कहा Ram is a lion, Ram is a tiger, तो बोलने का तरीका अलग हो गया ना, वो वही चीज है। ये आपके सिलेबस में फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन ग्रेड सेकंड में भी है, फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन ग्रेड फर्स्ट में, वर्ड स्ट्रेस वर्ड स्ट्रेस भी दोनों के अंदर है, और ये ग्रेड थर्ड में भी है, चीजें ग्रेड थर्ड के अंदर भी है, ठीक है ना। ये हो गया पार्ट आपका सेकंड। अब बात करते हैं पार्ट थर्ड। ये पोस्ट ग्रेजुएशन का है, चूंकि पोस्ट ग्रेजुएशन का है इसलिए आप लोगों के नहीं आएगा, ग्रेड सेकंड वालों के नहीं होगा। इसमें तो टी एस इलियट की the waste land, ये इन्होंने थोड़ा गलत कर दिया, हार्ड हेरोल्ड पिंटर को नीचे आएगा। ये जो the waste land है ना टी एस इलियट की, इसमें से इस बार ऐसे होता नहीं जनरली, दो या तीन क्वेश्चन आते हैं, अकेली इस पोएम में से दस क्वेश्चन पूछ लिए। पता नहीं कैसे उन्होंने पेपर बनाया, होशो हवास में नहीं बनाया, बच्चों के परखच्चे उड़ गए थे, बच्चे घबरा गए, सर इतने क्वेश्चन, कई लोग छोड़ भी देते हैं ना कि यार एक पोएम छोड़ देते हैं, इतना सारा क्या है, वो तो सारे नंबर आते भी नहीं, और गलती से मान लो उन्होंने यही पोएम छोड़ दी हो, ऐसी गलती करते कई लोग, टेन क्वेश्चन यहाँ से आ गए। बर्थडे हेरोल्ड पिंटर का the birthday party, इतना बकवास सा नॉवल है, इसको जनरली लोग पढ़ के जाते भी नहीं है, एक दो क्वेश्चन आते थे हमेशा, दस क्वेश्चन पूछ लिए उन्होंने बर्थडे पार्टी से, दस क्वेश्चन पूछ लिए। यहां से भी जहां एक दो क्वेश्चन पूछता है ना, दस क्वेश्चन पूछ लिए। तो कुल मिला के बात है कि आपको अब इन गलतियों से ध्यान रखना है, जो टीचर बताएगा आपको कि लोगों ने क्या गलतियां की हैं, आपको क्या नहीं करना, हर चीज को वेटेज क्या देना है, इक्वल देना है, किसी चीज को कम या ज्यादा नहीं समझना, सबको बराबर पढ़ देना, रिस्क ले ही नहीं सकते आप लोग। और आजकल ना धीरे धीरे परसेंटेज भी बहुत ज्यादा जाती जा रही है, तो कम परसेंटेज में होता भी नहीं है। अनिता देसाई का क्राई the peacock, यहां से पांच क्वेश्चन पूछ लिए इन्होंने, जहां से भी एक दो क्वेश्चन ही पूछता था। पोस्ट ग्रेजुएशन में टोटली दस क्वेश्चन पूछता था वो टोटली। इस बार इन्होंने देखो टेन टेन और फाइव, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन तो हो गए, और फाइव यहां से पूछ लिए। Varieties of language, creole, pidgin, code mixing और कोड स्विचिंग, फाइव क्वेश्चन यहां से पूछ लिए। यानी कि ये वाला जो है थर्ड टेन टेन ट्वेंटी और थर्टी, थर्टी क्वेश्चन का इन्होंने पार्ट थर्ड कर दिया। थर्टी मल्टीप्लाई बाई टू, साठ नंबर का। तो अब ध्यान दे रहे हो ग्रेड वन वाले कि इस पोर्शन को हल्के में नहीं लेना है। बट मुझे लगता नहीं कि इतने ज्यादा क्वेश्चन इस बार देगा, भाई पांच पांच दे दे इनमें से, कम से कम दस क्वेश्चन तो कम होते, लेकिन वो ज्यादा दे दिया कोई बात नहीं, वो ऐसा कर देता है कई बार। तो ग्रेड फर्स्ट का सिलेबस समझ में आ गया आपको। हम शुरू करने वाले हैं ग्रामर से, ठीक है ना, ताकि इनका भी हो जाए और आप लोगों के सिलेबस पे बात कर लेते हैं क्योंकि आप लोग ज्यादा हैं। देखिए अच्छा ये साइकोलॉजी है आपके ना, साइकोलॉजी वाला पोर्शन है, उसको देख लेना आप लोग। साइकोलॉजी के संजय सर हैं जो पिछली बार पढ़ाया उन्होंने, संजय सर है ग्रेड फर्स्ट के अंदर। मैं साइकोलॉजी नहीं जानता हूँ, ठीक है ना, तो नहीं पढ़ा पाऊँ, बाकी सारा पोर्शन मैं पढ़ाऊँ, लिटरेचर, फोनेटिक्स और ग्रामर और लेटर वाला सारे पोर्शन मेरे हैं। यानी कि लगभग मान लो मोटा मोटा आइडिया तो one twenty one twenty five question, ढाई सौ नंबर काम तो मेरा है लगभग। और साइकोलॉजी भी है, कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे अपन, चिंता मत करो। और उनके भी शायद कुछ क्लास डाल रखी है उन्होंने, एक बार उनको जब बैच सेटअप हो जाएगा उनको बुला लेंगे अपन। तो वो ग्रेड सेकंड वाला पूरा पोर्शन मुझे पढ़ाना है, मेथड्स, मतलब एक ही चेहरा देखोगे आप पूरे चार महीने के अंदर। अगर आप चाहोगे तो चेहरा चेंज कर देंगे, सर ये पोर्शन किसी और से पढ़ा दो, बाकी ये स्टूडेंट्स जनरली बोलते नहीं है। मेथड मुझे पढ़ाना है, बहुत गजब के तरीके से मेथड तैयार हो चुके हैं, नोट्स तैयार हो चुके हैं, कई बार पढ़ा चुके हैं, इसलिए हर टॉपिक का जैसे डायरेक्ट मैं बताऊंगा अभी आपको, हर टॉपिक वाइज सबके क्वेश्चंस अलग अलग। साइकोलॉजी के संजय सर पढ़ा रहे हैं हमारे यहाँ पे, वो पढ़ाएंगे मोस्ट प्रोबेबली, उससे आप उनसे हो जाएगा। बाकी अगर कुछ रहेगा तो वो अपन देख लेंगे ना, कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे अपन, क्योंकि आपका रिजल्ट सबसे इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। ये साइकोलॉजी वाला पार्ट है दोस्तों, ये मैं समझा भी नहीं रहा क्योंकि मुझे पता भी नहीं इसके बारे में कि इसमें दे रखा है कितने क्या क्वेश्चन होंगे। अब आ जाओ सेकंड ग्रेड के। सेकंड ग्रेड की अगर हम बात करें तो ये पेपर सेकंड ही होगा। पेपर फर्स्ट तो पता है आपको जीके वाला होगा, पेपर सेकंड में इंग्लिश आने वाली है। इसमें पार्ट वन में वही सेकंड, अच्छा यहाँ सेकेंडरी भी जुड़ गया, टेंथ क्लास और सीनियर सेकंड, ठीक है ना, दोनों पोर्शन है। देखो पहला इसमें है ग्रामर एंड यूसेज में पार्ट्स ऑफ स्पीच। पहले अभी एक अच्छी बात कर दी ना, अभी नया सिलेबस है ये वाला। पहले क्या पार्ट ऑफ स्पीच पूरा आता था, पूरा पढ़ाना पड़ता था। अब इन्होंने मेंशन कर दिया कि पार्ट ऑफ स्पीच में आपको क्या क्या पढ़ रहा है, सहूलियत हो गई। आपको नाउन्स पढ़ने, प्रोनाउन हटा दिए। देखो आप प्रोनाउन की अपने आप में अलग से छह सात घंटे क्लास होती थी, वो कम कर दी इन्होंने। हालांकि प्रोनाउन ग्रेड थर्ड में तो है है ना, लेकिन यहाँ नहीं है। तो अगर एक हम लोग ग्रेड थर्ड का भी बैच शुरू करेंगे उसमें प्रोनाउन रहेंगे हमारे, बट आपके पढ़ने जरूरत नहीं है, सिलेबस में नहीं है। वर्ब्स हैं, अब इन वर्ब्स में देखो आई थी ना ऑक्सिलरीज, मॉडल ऑक्सिलरीज, वर्ब्स का ही पार्ट होता है, तो वहां भी पढ़नी पड़ेगी, यहाँ भी पढ़नी पड़ेगी। एडजेक्टिव्स हैं, अब एडजेक्टिव्स देखो वैसे ग्रेड फर्स्ट में नहीं था कहीं पे भी, लेकिन ग्रेड फर्स्ट में आपके एक टॉपिक है। ग्रेड फर्स्ट में जो जीके वाला पोर्शन है उसमें भी तो इंग्लिश है, जीके वाले में पांच क्वेश्चन आते हैं उसमें, उसमें डिग्रीज ऑफ एडजेक्टिव्स, एडजेक्टिव्स है वहां पर, तो ये इनके काम आ सकता है। एडवर्ब्स है आपके सिलेबस में, ये चार जो है आपके दे रखे हैं, यानी कि इंटरजेक्शन नहीं दिया, प्रोनाउन नहीं दिया, प्रपोजिशन और कंजक्शन होते हैं इसी में, वो अलग से टॉपिक इन्होंने मेंशन कर, तो एक तरह से पूरा ही है। आप ये मान लो कि प्रोनाउन नहीं पढ़ना बस हमारे, बस वो नहीं पढ़ना, बाकी सारे पढ़ने हैं।
आर्टिकल्स एंड डिटरमिनर्स, ये टॉपिक आपने थोड़ी देर पहले देखा था क्या? वहां पर भी आया था। ये टॉपिक कॉमन हो गया ना अपना। टेंसेस दोनों जगह है क्या? कॉमन हो गया, कोई दिक्कत नहीं रहेगी। प्रपोजिशंस दोनों में हो गया, ग्रेड फर्स्ट में भी है और ग्रेड सेकंड में भी है। मॉडल ऑक्सिलरीज दोनों में है, वहां पर भी था, यहां पर भी है। डिग्रीज ऑफ कंपैरिजन, इसमें कंपैरेटिव डिग्री, सुपरलेटिव डिग्री और एक होता है पॉजिटिव डिग्री। एक्चुअली पॉजिटिव से कंपैरेटिव बनाना, पॉजिटिव से सुपरलेटिव बनाना, सुपरलेटिव से कंपैरेटिव, कंपैरेटिव से सुपरलेटिव, डिग्रीज चेंज करने के हैं। सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, अब सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट ना ग्रेड फर्स्ट में भी है, जीके वाले पोर्शन में। अभी जो पढ़ा उसमें तो नहीं था, लेकिन जीके वाले पोर्शन में है। आपके पूरा टॉपिक है सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का, ठीक है। सबऑर्डिनेशन एंड कोऑर्डिनेशन, जिसमें कंपाउंड एंड कॉम्प्लेक्स सेंटेंस, आपके भी था क्या वो कंपाउंड कॉम्प्लेक्स सेंटेंस था ना? सिंपल को कंपाउंड बनाना, कंपाउंड सिंपल बनाना, कॉम्प्लेक्स बनाना, ये वाला पोर्शन है, दोनों जगह हो गया ये वाला। ये पोर्शन दोनों जगह नहीं है, बट वैसे देखा जाए दोनों जगह है जीके वाले पोर्शन की हम बात करें तो। कंडीशनल सेंटेंस, ये अलग से टॉपिक दे दिया यहाँ पर, लेकिन ये मैं पढ़ाना मुझे ग्रेड फर्स्ट को पड़ेगा। जब टेंस पढ़ेंगे तो कंडीशनल सेंटेंस एक घंटे क्लास होती है, वो समझ में आ जाता है, ठीक है ना। कंडीशनल सेंटेंस आते हैं ना जो इफ वाले वाक्य होते हैं, कितनी कंडीशन होती है ना आपको जीके में, इसमें ग्रामर में तीन कंडीशन, कौन कौन सी? शाबाश, तीन कंडीशन होती है, एक ओपन, एक हाइपोथेटिकल, इसको इमेजिनरी कंडीशन भी कहते हैं, और एक होता है आपके अनफुलफिल्ड कंडीशन। तीन कंडीशन होती है, तीनों को तीन स्ट्रक्चर पढ़ लो, सारे क्वेश्चन हो जाते हैं, एक क्लास में टॉपिक हो जाएगा ये वाला, एक क्लास में टॉपिक होगा। ये भी दो क्लास में टॉपिक होने वाला है, छोटे टॉपिक से ज्यादा नहीं है। इसके बाद बात करते हैं ट्रांसफॉर्मेशन। देखो एफर्मेटिव, नेगेटिव, इंटरोगेटिव थोड़ी देर पहले पढ़ा था हम लोगों ने, यहाँ पर भी है। सिंपल, कंपाउंड, कॉम्प्लेक्स थोड़ी देर पहले आएगा, वो भी हो गया। एक्टिव, पैसिव और डायरेक्ट इनडायरेक्ट, ठीक है ना। तो ये कॉमन टॉपिक है। फ्रेजल वर्ब्स वहां पर भी थे, ईडियम्स वहां पर भी थे। फ्रेजल वर्ब यहाँ इन्होंने अलग अलग मेंशन कर दिया उसको। Words often misspelled and confused, ये नया टॉपिक जोड़ा था इन्होंने। और आप देखना आ, कुछ चीजें आपको जो आज करके आनी है जब आप कल आएंगे। मेरा खुद का एक चैनल है, आप सर्च करना जाके, जेनिथ का तो है ही, उस पर तो पढ़ा ही रहा हूं मैं तीन साल से। एक और पर्सनल इंग्लिश के लिए डेडिकेटेड है केवल। जेनिथ पे तो क्या आपको पॉलिटिकल भी और कई तरह के वो मिलेंगी, केवल इंग्लिश के लिए डेडिकेटेड है केटी सर इंग्लिश। आप आज जाके जाते ही आपको इसको सब्सक्राइब कर लेना, इस पे आपको बहुत सारी क्लासेस मिलने वाली है। ईडियम्स चार पार्ट में दे रखे हैं, लगभग डेढ़ सौ दो सौ क्वेश्चन करा रखे हैं मैंने, ठीक है ना। और ये कंफ्यूजेबल वर्ड्स के सौ क्वेश्चन एग्जाम में कैसे आए हुए हैं वो करा रखे हैं, जाते देखोगे मजा आ जाएगा आप लोगों को, ठीक है ना। ये टॉपिक अभी से होने शुरू हो जाएंगे आप लोगों को आज जाते ही, ठीक है ना। और अपने नाम से मुझे मैसेज भी कर देना, पता लग गया कि आपने कर लिया और आप पढ़ रहे हो आज। पूरा वीडियो देखने के बाद सर हमने पढ़ा, और कल मुझे बताएंगे आप कि सर हमने इसमें ये पढ़ा, हमें ये समझ में आया, ये समझ में नहीं आया, मतलब वो एक्स्ट्रा चीज है, ये तो पढ़ रहे तो है ही, वो एक्स्ट्रा आप तैयारी शुरू कर सकते हो उसके ऊपर आप, ठीक है ना। ये है सिनोनिम्स और एंटोनिम्स। एंटोनिम्स यानी कि विलोम शब्द और सिनोनिम्स यानी कि पर्यायवाची, ये भी टॉपिक में है। ग्रेड फर्स्ट में कहीं नहीं दे रखा है, लेकिन वहां पर भी जीके वाले पोर्शन में एंटोनिम्स है, सिनोनिम्स नहीं है। अब आपको क्या करना पड़ेगा, early bird catches the worm. आपको करना क्या है, अभी से ना इनको याद करना शुरू कर दो। दस दिन बाद कोई बच्चा आएगा ना, आपको सारी ईडियम याद होनी चाहिए तब तक। तो हम लोग बात ही ईडियम्स में करेंगे। मैंने बोल दिया गिफ्ट ऑफ the gap, आप समझ गए कि यार he has really gift of the gab. आजकल आती ही नहीं हो आप, क्या बात है madam, once in a blue moon हो गए आप तो, समझ रहे हो आप। ऐसे ईडियम्स को यूज कर लो लाइफ के अंदर कि साहब देखो अपनी इंग्लिश ना अकिलिस हील है, समझ रहे हो आप, इंग्लिश क्या है मेरी, अकिलिस हील मतलब वीक पॉइंट। उन ईडियम्स को याद करो और आपस में उन चीजों को यूज करो। फिर एक दिन बोलना सर टेस्ट लो इसका हमारा एक, ठीक है ना। तो अभी से उनको याद करना शुरू कर दो। फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन, मजा आने वाला है इस टॉपिक में। बहुत कम टीचर्स हैं अपने इवन पूरे राजस्थान में जो इस टॉपिक के साथ न्याय कर सकते। इसकी भी यूट्यूब पे क्लास डाल रखी है जेनिथ वाले ऐप के ऊपर, आप देखना टॉपिक है क्या एक्चुअली में, ठीक है ना, आपको समझ में आ जाएगा। जब नंबर आएगा तो पढ़ेंगे इसको हम लोग, बट बहुत अच्छा टॉपिक है। एक वर्ड स्ट्रेस है, वर्ड जानते हो ना, वो प्राइमरी स्ट्रेस सेकेंडरी स्ट्रेस लगाते हैं, पढ़ा होगा आपने, कई सारे एग्जाम दिए होंगे अभी। तो ये टॉपिक दोनों में है क्या, ग्रेड फर्स्ट में भी है, ग्रेड सेकंड में भी है, और ये वाला टॉपिक ग्रेड फर्स्ट में भी है, ग्रेड सेकंड में भी है। देखा जाए तो ये टॉपिक भी है, बट वो जीके वीके वाले पोर्शन में है, ऐसे पोर्शन में नहीं है, ठीक है ना। ये चीज है, ये वाली बात समझ आ रही है आप लोगों को, ठीक है। ये मतलब कौन सा पोर्शन हो गया ये वाला, ये जो पोर्शन eleven twelve thirteen fourteen, ये वोकैब का पार्ट है। वोकेबलरी पे आपको ये, और वोकैब एक दिन में याद नहीं होती है। जैसे बहुत अच्छी स्टूडेंट है, फिर भी ये क्या कह रही हैं कि सर भूल जाते हैं। क्या ये बीमारी अकेले के साथ में या सबके साथ में? भाई मेरे साथ तो है, मैं हाथ खड़ा करूंगा, कोई पूछे या भूल जाते भूल जाता हूँ साहब। आप सब भूलते हो ना, निन्यानवे परसेंट या निन्यानवे पॉइंट नाइन नाइन बोल सकता हूँ, ये एक बार याद करते हो भूल जाते हो, लेकिन अगर लाइफ में यूज करना शुरू कर देते हो ना चीजों को, तो आपको हमेशा याद रह जाती है। अभी से याद करना शुरू करो, दो चार पांच छह महीने लगते हैं वोकैब को याद करने में, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। पार्ट सेकंड ग्रेजुएशन स्टैंडर्ड का पार्ट है, इसमें grammar, usage and literature. Grammar कुछ पोर्शन आ गया इसमें। बेसिक सेंटेंस पैटर्न, कोई बताएगा क्या होता है बेसिक सेंटेंस पैटर्न, कौन से क्वेश्चन आते हैं, क्या टॉपिक है ये?
आप अभी सब्सक्राइब कर रही हैं, कुछ और देख रही हैं? सिलेबस में है कि नहीं है? है सिलेबस? अच्छा नहीं, ये तो वही ऑथेंटिक सिलेबस है, आरपीएससी की वेबसाइट वाला सिलेबस है। हाँ शाबाश, अभी एग्जाम दिया ना इसलिए आपको याद भी होगा थोड़ा सा, सही है। ये होता है ना S V O C A, elements of sentence भी इसका नाम है, एलिमेंट्स ऑफ सेंटेंस भी बोलते हैं इसको, कि सेंटेंस शुरू में सब्जेक्ट होता है, फिर वर्ब होती है, ऑब्जेक्ट होता है, कॉम्प्लीमेंट होता है, एडवर्बियल होता है। कई बार वर्ब ट्रांजिटिव होती है, इंट्रांजिटिव होती है, लिंकिंग वर्ब होती है। वर्ब के हिसाब से पैटर्न बनते हैं, इसलिए इसको वर्ब पैटर्न भी कहते हैं। इसका नाम बेसिक सेंटेंस पैटर्न भी है। अगर आप एम ए कर रहे हो तो प्रीवियस के अंदर ये वर्ब पैटर्न्स के नाम से है टॉपिक, प्रीवियस में आता है काम अपने। तो S V O C A, इस पे क्वेश्चन पूछता है कि सेंटेंस दे देगा, इसका कौन सा पैटर्न है, एस वी ओ है, एस वी सी है, ये एट नाइन पैटर्न्स होते हैं, इन पे हम बात करेंगे जब टॉपिक आएगा। ये फ्रेज एनालिसिस है एम एच एम से रिलेटेड। एम एच एम मतलब कोई भी फ्रेज में noun phrase, adjective phrase, prepositional phrase होते हैं, इनमें एम मीन्स प्री मॉडिफायर, दूसरा एम मीन्स पोस्ट मॉडिफायर, और एच मतलब हेड वर्ड होता है, इसको क्वालिफायर भी कहते हैं हम लोग। एम एच एम, एम मतलब प्री मॉडिफायर, फिर हेड वर्ड और पोस्ट मॉडिफायर, इस तरह से होता है, है ना। वो जब फ्रेज पढ़ेंगे, अच्छा टॉपिक है, मतलब ये थोड़ा सा ऐसा टॉपिक शायद आपने नहीं पढ़ा होगा, ये स्कूल में नहीं पढ़ा होगा आप लोग ना, टेंस पढ़ रखे हैं, प्रीपोजिशन पढ़ रखे हैं, ये नहीं पढ़ा, ये ग्रेजुएशन लेवल का है। क्लोज एनालिसिस, ये वही बात आ गई, देखो S P O C A या S V O C A, ये वर्ब और प्रेडिकेटर एक ही बात होती है, तो ये सेम चीज है, ये और ये पॉइंट सेम ही है, ठीक है ना। एक टॉपिक पढ़ेंगे दोनों साथ में हो जाएंगे, गलती से उन्होंने नाम इस तरह से दे दिए, बाकी बात वही है। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, क्या वहां पर भी था, क्या क्या था ये टॉपिक? एक पैसेज दे करके आपसे क्या पूछेगा, क्वेश्चन आंसर पूछेगा, पैसेज देगा और फिर आपसे क्वेश्चन आंसर पूछेगा, ठीक है ना। और उसमें वोकेबलरी वाले क्वेश्चन भी पूछ सकता है कि इस शब्द का इसमें विलोम शब्द क्या होगा पैसेज में, इसका पर्यायवाची क्या होगा ना, इस तरह से क्वेश्चन वोकेब पे भी पूछ सकता है। एक है पोइट्री एप्रिसिएशन जो नया जोड़ा है इन्होंने, लेकिन आप लोगों के जब आप एम ए वगैरह करते हैं तो ये टॉपिक सिलेबस में होता है। पोइट्री एप्रिसिएशन क्या है दोस्तों, एक पोएम देगा, अभी देखा होगा आपने क्वेश्चन, पोएम देगा और उस पोएम में से पूछेगा कि इस पोएम का आ, इसमें कवि क्या कहना चाहता है, इसमें कौन सा फिगर ऑफ स्पीच है। रीट में आता है ना अपना, रीट में अगर आपने लैंग्वेज सेकंड ली हो, लैंग्वेज फर्स्ट थी, लैंग्वेज सेकंड थी आपके पास, सेकंड रीट में आपको नीट का एग्जाम दिया ही नहीं, फर्स्ट एग्जाम देंगे अब आप, ठीक है। आपने दिया एग्जाम रीट का, आपने दिया दोनों ने, तो उसमें फर्स्ट जो लैंग्वेज सेकंड की अगर हम बात करें तो उसमें यूनिट सेकंड है, इसमें पोएम के बारे में क्वेश्चन पूछता है वो, इस पोएम के अंदर कौन सा फिगर ऑफ स्पीच, लाइन में कितनी इसकी राइम स्कीम क्या है इस पोएम की, ठीक है ना, इसकी राइम स्कीम क्या है, इसमें कौन सा फिगर ऑफ स्पीच है, इसका क्या टाइटल होना चाहिए पोएम का, इस तरह क्वेश्चन पूछता है। पोएट्री एप्रिसिएशन मतलब आपको पोएम के अंदर उसका ये आयम्बिक टेट्रामीटर में लिखी गई है, आयम्बिक पेंटामीटर में लिखी गई है, है ना, जो टेक्निकल बातें पूछता है, इसमें फिगर ऑफ स्पीच कौन सा है, उस तरह क्वेश्चन आएंगे। ये ग्रेड सेकंड का टॉपिक है। फिर आ जाओ ये लिटरेरी फॉर्म्स और डिवाइसेस। अब ये पहले तो क्या है, पोस्ट ग्रेजुएशन में आपने देखा था कि लिटरेरी फॉर्म्स अलग थी और फिगर ऑफ स्पीच अलग दिए थे, इन्होंने कॉमन कर दिया यहाँ। लिटरेरी फॉर्म्स में कौन कौन से याद होता अगर आपको याद रहता हो तो? लिटरेरी फॉर्म्स में क्या क्या बताया था आपको मैंने? नहीं नहीं, वो फिगर ऑफ स्पीच थे। उससे ऊपर ओड, एलिजी, सोनेट, सोनेट था, एपिक, बैलेड, ध्यान आपको वह वो चीजें थी। अब देखो यहाँ पर भी है, वो ओड है, एलिजी है, सोनेट है, एपिक, दोनों में कॉमन हो गया ना। देखो अब काफी चीज कॉमन हो गई अपने। ये ड्रामेटिक मोनोलॉग वही मैं बता रहा थोड़ी देर पहले, Robert Browning, My Last Duchess, ballads दोनों जगह है, ये अलग हो गया, एक ये चीज अलग हो गई, ये दोनों में कॉमन है। ये आगे देखो, ये मैंने कर दिए फॉर्म्स, ये सारे क्या हैं, फॉर्म्स है, अलग से बांट दिया इसे मैंने। और ये सब चीजें क्या हैं, फिगर ऑफ स्पीच है। आज आपको ये भी समझ में आएगा, अच्छा यार ये अलग अलग होती हैं, लिटरेरी फॉर्म्स अलग चीज होती है और फिगर ऑफ स्पीच अलग होती है। फॉर्म्स मतलब कविता का रूप क्या है, वो चीज होती है। एलिटेशन जानते हो ना आप किसे कहते हैं ज्योति? अलंकार तो सारे ही हैं, सारे अलंकार हैं। क्या होता है? शब्द बार बार आता है, नहीं पहला वर्ड बार बार आता है, ये भी गलत हो गया। और थोड़ा और थोड़ा गहराई में जाओ, एलिटेशन नहीं नहीं नहीं, रिपीटिशन होता है किस चीज का वो बताना है, वो क्या, और थोड़ा और थोड़ा स्पेसिफिक जाओ, टू और मोर देन टू वर्ड्स, दो या दो से ज्यादा शब्द, शब्द नहीं, दो या दो से ज्यादा शब्द का जो इनिशियल कॉन्सोनेंट साउंड है, वॉवल साउंड भी नहीं, कॉन्सोनेंट, अगर वो same consonant sound two और मोर देन टू वर्ड्स में रिपीट होता है ना, इसे एलिटेशन कहते हैं। ना इससे कम ना इससे ज्यादा पढ़ने की जरूरत है, यही एलिटेशन होता है। ये यही खत्म हो गया। कोई भी क्वेश्चन कर सकते हो आप, दो या दो ज्यादा वर्ड्स में अगर सेम कॉन्सोनेंट साउंड रिपीट होता है, जैसे आपने कहा फास्ट एंड फ्यूरियस, मूवी देखोगे लड़कों ने, fast and furious, F F repeat हो रहा है। Betty bought butter but the butter was bitter, so Betty bought batter butter to make the bitter butter butter, bitter butter better. तो ये है ना हिंदी वो चंदू के चाचा ने चंदू चाचा चे चे चे, इधर ब ब ब ब बी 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 बी, ये एलिटेशन।
अगर वोवल साउंड रिपीट होता है उसको एसोनेंस कहते हैं, और वो शुरू में होना जरूरी, ये शुरू में इनिशियल जरूरी होता है। हाइपरबोली थोड़ी देर पहले बताया था आपने, ओवर स्टेटमेंट या एग्जैगरेशन, बढ़ा चढ़ा के बात करना, ठीक है ना। सिमिली, मेटाफर, दोनों बहन भाई हैं, देखो साथ ही लिख दिया इनको, अरे दोनों बहन भाई हैं, इसमें एज एज आता है, इसमें एज एज नहीं आता। पर्सोनिफिकेशन, पर्सन की तरह कोई बिहेव करे, व्यक्ति की तरह बिहेव करे, कोई निर्जीव वस्तु, वो पर्सोनिफिकेशन है। जैसे अब्दुल कलाम की मौत पर आसमान भी फूट फूट के रो रहा था। अब बताओ फूट फूट के रोना किसका काम है? इंसानों का। इंसानों में भी ज्यादा तरह से कौन कर सकता है काम? हाँ देखो समझदार है कि सब लड़कियां उस काम को बहुत अच्छे ढंग से कर सकती हैं, बहुत बेहतर तरीके से कर सकती हैं, और जानता है कब रोना है कब बंद करना है। They know very well. पता नहीं कौन सा स्विच होता है इनके पास, तुरंत शुरू हो जाती है वो, और बंद भी तुरंत हो सकती हैं। आदमी अगर रोने लग गया तो बहुत बुरा रोएगा, कई देर तक रोएगा वो, ठीक है ना। तो रोने का काम इंसान अच्छी तरह जानता है, वो मजाक की बात है, जोक्स अपार्ट की वो महिलाएं ज्यादा अच्छी तरह से कर सकती हैं, बट वो काम कौन कर रहा है? रोने का काम आसमान कर रहा है। तो बताओ क्या हो गए? पर्सोनिफिकेशन हो गया ना। आज तो चिड़िया भी शोक मना रही है, ठीक है ना, आज तो चिड़िया भी शोक मना रही है, तो शोक मनाने का काम इंसानों का है, वो काम कौन कर रहा है? चिड़िया कर रही है। तो ऐसे जब कोई थिंग, एब्स्ट्रैक्ट थिंग मानव की तरह बिहेव करे, पर्सोनिफिकेशन होता है। सटायर, आयरनी, आयरनी एक पार्ट है सटायर का। सटायर मतलब होता है व्यंग करना, व्यंग करना जिसमें आप बोलते कुछ और है, मतलब कुछ और निकलता है। जैसे मान लीजिए अपने क्लास का टाइम चार बजे है और आप साढ़े चार बजे आए उस दिन, और आते टीचर बोले ओहो आज तो बहुत जल्दी आ गए, क्या बात है यार, थोड़ा और लेट आते, अभी तो क्लास शुरू हुई है। अभी समझ गया कि अरे मास्टर मजे ले रहे हैं मेरे, ठीक है ना, डांट भी नहीं रहा, लेकिन एक तरीका है कहने का। तो किसी को कुछ कहना हो ना, कटाक्ष करना हो, उसको सटायर कहते हैं। और सटायर में आयरनी उसका एक हथियार है। दो हज़ार सोलह में क्वेश्चन पूछा गया है इसके ऊपर से, ऐसा एक आयरनी इसका पार्ट होता है सटायर का। ओनोमोटोपिया थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे, आप बताओगे क्या होता है? इन दोनों लड़कियों ने बताया था उस समय शायद। ओनोमोटोपिया थोड़ी देर पहले बात की थी हमने। हाँ, क्या होता है इसके अंदर? कोई साउंड को अगर आप इंग्लिश वर्ड बना दें, साउंड को आप क्या बना दें, किसी साउंड को इमिटेट करके, नकल करके उसका इंग्लिश वर्ड बना दें आप, वही चीज क्या होती है? ओनोमोटो। म्याऊं, क्वैक क्वैक, हिस, सांप का फुकारना, बज, ठीक ना, ट्रिंग ट्रिंग, जिंगल जिंगल, ये सब चीजें क्या हैं? ये ओनोमोटो, ये दोनों में है, समझ रहे हैं आप लोग? ये तो शायद सारी चीज दोनों में ही है, यानी कि जब हम ये पढ़ेंगे figure of speech, common class हो सकती है हमारी, फोनेटिक्स पढ़ेंगे तो कॉमन क्लास हो सकती है, वर्ड स्ट्रेस पढ़े तो कॉमन क्लास हो सकती है, ग्रामर पढ़े तो कॉमन क्लास हो सकती है। यानी लगभग लगभग दो महीने हम साथ रह सकते हैं। लास्ट के एक महीने में इनके अलग इनका अलग, ऐसा हो सकता है, या शुरू से उसको शुरू कर सकते हैं हम लोग, ठीक है ना। तो कोई दिक्कत नहीं है ना, साथ बैठने में आपको ये चीज़ क्लियर करना जरूरी था, ठीक है ना। ये आपका सिलेबस हो गया, इसमें थोड़ा सा कुछ और देख लो आप। मेजर लिटरेरी पीरियड्स, ये भी आना थोड़ा सही कर दिया इन्होंने कहा। पहले ना पूरे लिटरेरी पीरियड्स पढ़ने पड़ते थे हमारे को, चौसर से लेके आज तक, है ना, चौसर जॉफ्री चौसर से लेके आज तक। अभी इन्होंने ना डिवाइडेशन कर दिया, पर्टिकुलर स्पेसिफिकेशन कर दिया कि आपको रेनेसेंस पढ़ना है, पुनर्जागरण, मेटाफिजिकल पोएट्स जो होते हैं जॉन डन वगैरह वो पढ़ना है, आपको जैकोबियन एज पढ़नी है, ठीक है ना, नियो क्लासिकल एज जिसमें आपके ये कौन आते हैं ध्यान है आपको नियो क्लासिकल एज में, ग्रेड सेकंड वालों के है, ग्रेड फर्स्ट में नहीं है ये चीज, लेकिन नॉलेज होनी चाहिए, लिटरेचर की अच्छी चीज है ये, एग्जाम दोनों देंगे आप लोग। नियो क्लासिकल एज जिसमें अलेक्जेंडर पोप आता है, जॉन ड्राइडन आता है, जिसमें डॉक्टर सैमुअल जॉनसन आते हैं, गजब का लिखते थे, बहुत परफेक्ट लिखते थे, क्लासिकल एज को वापस लेकर आए थे, ठीक है ना। तो neo classical age, romantic age, बहुत क्वेश्चन बने हैं इस बार। रोमांटिक एज मतलब ये रोमांटिक का ज्योति मतलब रोमांस करना नहीं है लड़के लड़के के बीच में, क्या मतलब है इसका, वो पार्ट है इसका एक। रोमांटिक मतलब इमेजिनेशन, रोमांटिक मतलब सिंपल लैंग्वेज, रोमांटिक मतलब इमेजिनेशन है, रोमान रोमांटिक मतलब इमेजिनरी, सब इमेजिनरी होता है इसमें। नेचर को भगवान मान रहे हैं वर्ड्सवर्थ, कई जो ये सुपर नेचुरल पावर होती हैं उनको अच्छा मानते हैं, एस टी कॉलरिज वो उस पर लिखता है सुपर नेचुरल पावर्स के ऊपर, जॉन कीट्स हर चीज में ब्यूटी देखता है, a thing of beauty is joy for ever. ये सब जो एज थी ना, चार्ल्स लैम्ब थोड़ी देर पहले पढ़ रहे थे हम लोग, वो भी इमेजिनेशन की बात करता है। ये सब रोमांटिक एज है। फिर आ गई विक्टोरियन एज, उसकी बात की है ना, उसके बाद की फिर मॉडर्न एज, और लास्ट में कौन सी एज रही, हम ये पढ़ेंगे इनकी क्या विशेषता थी, इनकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स थी, कौन कौन से पोएट उन्होंने क्या क्या लिखा, ये पूरा एक है। और ये अच्छा मतलब पूरा ये लिटरेरी पीरियड आ गया। ये ग्रेड सेकंड का कोर्स ज्यादा बड़ा है, ज्यादा लंबा सिलेबस है। इंग्लिश की अगर हम बात करें तो हार्ड भी है, ग्रामर ज्यादा हार्ड रहती है इसके अंदर। इस बार तो ग्रामर थोड़ी ईजी पूछ ली इन्होंने, बट वो यहाँ पर ज्यादा अच्छे क्वेश्चन पूछ लिए। और इससे एक नया पोर्शन और जोड़ा इन्होंने अभी, इंडियन राइटर्स में लिटरेरी मूवमेंट्स आ गए। यहाँ लिटरेरी मूवमेंट्स और पीरियड्स करके पहले एक लाइन लिखी होती थी पहले, अभी नए सिलेबस में इन्होंने क्या स्पेसिफिकेशन कर दिया, मूवमेंट्स कौन कौन से मूवमेंट्स हुए इंग्लिश के अंदर लेकर के। रोमांटिसिज्म जिसमें जो रोमांटिक एज पढ़ोगे ना वो वहीं कवर हो जाएगा पूरा। गोथिक, गोथिक में क्या होता है पढ़ा आपने भी?
गोथिक क्या होता है? हाँ, बस यही बात, एक बात ध्यान है इनको, इनकी तैयारी पहले से ठीक है। अब आपको क्या करना है, तैयार होना है इस तरह से। क्लास पढ़ने के बाद, क्या नाम बताया आपने, बबीता जी, मतलब यहाँ जो अगला टेस्ट होगा ना, जिस टॉपिक का टेस्ट होगा, बबीता को सोचना है कि मैं जैसे मेरी पहली क्लास में परफॉर्मेंस थी ना, पहले टेस्ट में वो परफॉर्मेंस रहनी चाहिए। और आपको क्या लगना चाहिए, यार हम तो ग्रेड फर्स्ट के स्टूडेंट हैं, हम इससे पीछे क्यों रहेंगे, आप भी उतना ही पढ़ के आओगे। और आप लड़कियों को लगेगा देखो सर को हम भी चौंकाएंगे। और ये सब कंपटीशन कब आएगा, जब टेस्ट होगा। टेस्ट ले, बाकायदा हम लोग लिस्ट लगा दें बाहर नोटिस बोर्ड पे, या आपको भेजें, ठीक है ना, तो करेंगे पैटर्न इस तरह की एक लिस्ट में किसका नंबर कितना आता है। जनरली मैं बताऊं आपको, जैसे ग्रेड सेकंड का बैच शुरू किया मैंने परिष्कार में अक्टूबर पिछले साल, एक साल दो बैच चले हमारे। जब पहले दिन क्लास में गए थे ना, तीन स्टूडेंट थे केवल, और बाद में और सेवेंटी स्टूडेंट रहे पहले बैच में। शुरुआत में ना आपको, आज तो बहुत अच्छी शुरुआत है ना, कोई वैकेंसी है ना, कोई एग्जाम की डेट आई ना, रिजल्ट आया ग्रेड सेकंड का, ग्रेड फर्स्ट का अभी तक, और फिर भी देखो आप पहले से आ गए हो। पता नहीं आपको क्या क्या फायदे मिल जाएंगे, ठीक है ना, क्या क्या फायदे आपको मिल सकते हैं। तो बहुत सही है, और अभी से तैयारी करना शुरू कर दो, अभी से पढ़ना शुरू, ऐसे पढ़ो कि मेरा एग्जाम ना इस टॉपिक का आने वाले चार पांच दिन में ही है, उस तरह से तैयारी करोगे ना तो मजा आ जाएगा आपको। और अपने को ना अब ये सोचना है कि यार सिलेक्शन की बात नहीं है, वो तो मैं हो जाऊंगा यार, सर को ना मेरिट में आके दिखाना है। कुछ लोग मेरिट में तो आते होंगे ना कि ग्रेड सेकंड में इसकी रैंक आठवीं रैंक आई, तीसरी रैंक आई, पहली रैंक आई, वो लोग भी तो होते हैं ना। तो अब शुरू से आ गए तो वो कोशिश करनी है हम लोगों को। चलो गोथी बिल्कुल सही कहा, जिसमें भूत, चुड़ैलें, डर, सरे कटे हुए सर रहते हैं, ठीक है ना, डरावने चिड़चिड़ की आवाज, भूत के हवेली में घुस गए, कोई मर रहा है, कोई भाग रहा है, वो आ, आ, कटी गर्दन का आदमी घूम रहा है हवेली के अंदर। ये सीन कौन से हैं? ये सब गोथिक हैं। ये गोथिक तरह के नोवेल आए थे, वो फेमस हुए, तो इस पे क्वेश्चन भी आया था अभी। प्री रेफेलाइट मूवमेंट, इसमें प्योरिटी रहती है, प्री रेफेलाइट, जिसमें आर्ट फॉर आर्ट सेक की बात होती है, कला मतलब कला, कोई मिलावट नहीं होनी चाहिए, शुद्धता होनी चाहिए, उसकी बात करता है। रियलिज्म, हर चीज को वास्तविक दिखाता है, मतलब जैसे आजकल की मूवीज में नहीं होता, आप जो देखते हो वेब सीरीज वगैरह में, अगर गाली गलोच है तो गाली गलोच भी आ रही है, अगर न्यूडिटी है तो न्यूडिटी भी आ रही है। पहले शर्म आते थे इस तरह से, लेकिन अब वो आ, सब कुछ दिखा रहे हैं वहां पे, जो वास्तव में वो सब दिखाते हैं। रियलिज्म कहते हैं इसको। गरीबी भी दिखानी है, अमीरियत भी दिखानी है, हकीकत दिखानी समाज की जो भी है, वो रियलिज्म होता है। एग्जिस्टेंशियलिज्म, एक अस्तित्व की वगैरह की बात करता है, ये भी बहुत अलग एक सोच थी। सब बात करेंगे नहीं, पर्टिकुलर टॉपिक बात करेंगे हम लोग। स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस जानते होंगे आप लोग क्या होता है, वर्जीनिया वुल्फ का इसके लिए फेमस थी वो। क्राई the peacock जो लिखा है देसाई ने, थोड़ी देर पहले पढ़े थे ना देसाई, वो स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस है। क्या होता है नहीं पता? ये एक नॉवल की एक स्टाइल है दोस्तों, जिसमें क्या होता है, सारी कहानी ना दिमाग में चलती है। स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस, कॉन्शियसनेस आता है ना, माइंड साइकोलॉजी पढ़ी होगी आपने, सब कॉन्शियस, कॉन्शियस, दिमाग, चेतना, उसके अंदर एक स्ट्रीम, धारा बहती रहती है। जैसे आप बैठे हैं, कई लोग तो क्लास में बैठे कुछ सोच रहे होंगे, कुछ मेरे बारे में, कुछ रूम के बारे में, अगले चार महीने कैसे पढ़ेंगे, क्या होगा, दिमाग में कुछ चले जा रहा है, चले जा रहा है, रुक नहीं रहा वो, फ्लो, स्ट्रीम, धारा बह रही है, दिमाग में कई विचार चलते रहते हैं। इसको क्या बोलते हैं आप लोग? स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस कहते हैं। जब उसमें ना बहुत सारे कैरेक्टर नहीं होते, एक कमरे में माया बैठी हुई है, क्राई the peacock वाली कैरेक्टर, वो बैठी हुई है, सोच रही है मैं मरूंगी, कब मरूंगी, मेरे पति को मार देती हूँ, ये बेकार है, ये ऐसे, उसको मार देती है, खुद मर जाती है लास्ट में। दिमाग में चल रहा है सब कुछ, दिमाग चल रहा है। आजकल लोग ऐसे हो गए, आइसोलेट हो गए, उनके दिमाग में अकेले बैठे बैठे बहुत कुछ सोचते हो। उस तरह की कोई कहानी हो तो उसे क्या बोलते हैं आप लोग? Stream of consciousness. थोड़ा बहुत आज आने से फायदा होगा कि नहीं हुआ आपको? एक तरह से टॉपिक पता चल गया, क्या क्या चीजें हैं, क्या नहीं, क्या पढ़ना है, ये पता लग गया। सबसे बड़ी जरूरी होती है, कई बार लोग पढ़ लेते हैं, तीन तीन महीने पता ही नहीं सिलेबस क्या है। आगे बात करते हैं सिंबोलिज्म। सिंबोलिज्म होता है ना, जैसे कि गुलाब का फूल सिंबल है लव का, ऐसे सिंबल्स बनाकर कोई कहानी कहता है, कविता सुनाता है, तो सिंबोलिज्म का यूज करना बोलते हैं। मॉडर्निज्म और पोस्ट मॉडर्निज्म थोड़ी देर पहले भी आया था, पीरियड भी होते हैं और ये मूवमेंट्स भी हैं, ठीक है ना। इसके बाद हम बात करते हैं इंडियन राइटर्स की, ट्वेंटियथ सेंचुरी के इंडियन राइटर्स। ये देखो, ये भी यहाँ पे सिलेबस कम कर दिया हम लोगों। पहले ना हम लोगों को इंडियन राइटर्स में सारे पढ़ाने पड़ते थे, इससे पहले के भी जो उन्नीसवीं शताब्दी के थे हम शुरू से लेकर लास्ट तक पढ़ाते थे। अब उनकी संख्या सौ, दो सौ, तीन सौ हो सकती थी। भाई आपने कोई कहानी लिख दी, अभी पिछले दिनों मेरे एक स्टूडेंट था ग्रेड फर्स्ट का, वो ना नॉवेलिस्ट बन गया, वो उसने कई नॉवल लिख भी दिए हैं और उसका भी एक नॉवल जो है उसने अभी दिल्ली में बुक फेयर में गया था और वहां पर भी वो रिकॉग्नाइज हुआ। अब तो उसको भी पढ़ना पड़ेगा क्या? नहीं, नाम दे दिए इन्होंने, बस इन्हीं नाम को पढ़ना है। और इस बार नया जोड़ा है, और आप आपने एग्जाम दिया था ना अभी, तो किसी को अंदाजा नहीं था कि इन सब में से एक एक क्वेश्चन पूछेगा क्या, क्योंकि इंडियन राइटर्स में अब तक, इससे पहले तक इतिहास ये था कि इस इंडियन राइटर में से पांच क्वेश्चन पूछता था, पीरियड्स में से पांच क्वेश्चन पूछता था जो पिछला टॉपिक था, और मूवमेंट्स जो थे ना, गोथिक, रोमांटिक, ये मूवमेंट्स, इनमें पांच, पंद्रह नंबर का लिटरेचर होता था, पंद्रह क्वेश्चन का। इस बार ना इन सब में से कई दो दो तीन तीन क्वेश्चन पूछ लिए उन्होंने, दस पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन तो यहीं से पूछ लिए इस एक टॉपिक में से। पंद्रह टॉपिक है ना ये, पंद्रह क्वेश्चन इन्होंने क्या कर लिया, क्या मान लिया इन्होंने, हर एक लाइन को एक यूनिट मान ली और उसमें से एक क्वेश्चन एवरेज से पूछ लिया।
पंद्रह क्वेश्चन यहां से पूछ लिए। अब आपको क्या करेंगे इस बार जब पढ़ेंगे ना हम लोग, हम रविन्द्रनाथ टैगोर को पूरा पढ़ेंगे, इससे संबंधित जितने क्वेश्चन आ सकते हैं सब पढ़ेंगे, इसको अच्छी तरह से पूरी यूनिट के रूप में पढ़ेंगे हम लोग। मुल्क राज आनंद, आर के नारायण, सरोजनी नायडू, तोरू दत्त, निसिम इजिकल, रस्किन बॉन्ड, इसमें से कुछ पोएट हैं, कुछ नॉवेलिस्ट हैं, कुछ ड्रामेटिस्ट हैं, इन्होंने पूरा एक साथ दे दिया। अरुण कोलातकर, अनिता देसाई, शशि देशपांडे, कमला दास, जयंत महापात्रा उड़ीसा के थे, अमिताभ घोष, मंजू कपूर, अरुंधति रॉय। मंजू कपूर में दो तीन क्वेश्चन पूछ लिए, जयंत महात्रा में दो तीन क्वेश्चन पूछ लिए, टोटल पंद्रह क्वेश्चन तो यहां से पूछ लिए उन्होंने। इसका एक क्लासिफिकेशन क्लास हम एक दिन और ले लेंगे आपके लिए, कहां से क्या पूछा है, अभी तो आप अलग अलग के हो इसलिए नहीं ले रहा मैं। तो ये एक टॉपिक और है, ठीक है ना। इसमें इंडियन राइटर्स पढ़ने हैं, लिटरेचर, कई लोग कहते हैं साहब english literature ना ग्रेड फर्स्ट में ज्यादा है, ग्रेड फर्स्ट सेकंड में कम है। अगर देखा जाए तो वहां तो दस बारह नाम ही है, पंद्रह नाम तो यही होगा इसके अंदर, बराबर ही हो गया कहीं ना कहीं देखा जाए तो। वहां केवल एक पढ़ना है बेकन का ऑफ स्टडीज ही, यहाँ कमला दास ने जितने भी लिखे हैं ना सब पढ़ने पड़ेंगे। अंदर से कैरेक्टर पूछ लिए इन्होंने, सही कह रही हैं आप, कैरेक्टर तक पूछ लिए कि ये कैरेक्टर इसकी किस कहानी में से है, कहां से है। मंजू कपूर का कोई एक उसने नॉवल लिखा था, उसमें टीवी सीरियल बना था, ठीक है ना, वो टीवी सीरियल इसके किस उस पे बना है, वो परदेश वरदेश वाला कुछ था वो, तो जो स्टार टीवी पे आता था, एकता कपूर ने नाटक बना रखा है उसके ऊपर, और मंजू कपूर का लिखा हुआ था। मतलब आपको मंजू कपूर के बारे में सारी आर एन डी करनी पड़ेगी, सारी चीजें देखनी पड़ेंगी, मंजू कपूर ने क्या क्या लिखा, किस किस में उसको इनाम मिला, क्या क्या हुआ, तो ये पूरी चीजें हैं। अब ये सिर्फ एक दो महीने में नहीं हो सकता काम है ना, टाइम लगेगा इन चीजों पढ़ने में ध्यान से। चलो ये अपना सिलेबस था। पार्ट थर्ड के अंदर मेथड्स है, grammar translation method G T M, direct method, structural method, audiolingual method और communicative English language teaching C L T जो आपके रीट में भी था। ये one two three four five five methods. अच्छा देखो ग्रेड थर्ड तो इससे आगे बढ़ गया, उसने मेथड का स्पेसिफिकेशन नहीं किया, अब कौन सा छोड़ें कौन सा पढ़ें, तो हमने तो ऑनलाइन में क्या किया, सारे डाल दिए उनको, तो तुम सारे पढ़ लो। अब वो देखो बाइलिंगुअल मेथड से क्वेश्चन आ गया, ठीक है ना, डॉक्टर वेस्ट मेथड से क्वेश्चन आ गया, डॉक्टर वेस्ट में से तो नहीं आया शायद, डॉक्टर वेस्ट में नहीं आया, ऑडियो लिंगुअल मेथड में दो तीन क्वेश्चन आ गए, दो क्वेश्चन बाइलिंगुअल मेथड में से आ गए थे। तो ये मेथड है पांच, ठीक है ना, ये एक्चुअली अप्रोच है, ये तीन मेथड हो गए, ये सब पढ़ लेंगे हम लोग। और टीचिंग है, प्रोज कैसे पढ़ाना है, पोएट्री कैसे, अलग अलग टॉपिक है इंडिविजुअली, प्रोज, पोएट्री, ग्रामर और कंपोजिशन। भाई टेंथ के बच्चों को पढ़ाओगे आप तो आपको प्रोज पाठ भी पढ़ाने, लेसन पढ़ाने, आपको पोएम्स भी पढ़ानी है, आपको ग्रामर भी पढ़ानी है और कंपोजिशन। तो इसमें हम ये सीखेंगे कि इनको पढ़ाना कैसे है, ठीक है ना। इसके अलावा basic principle of second language teaching, इसके कुछ प्रिंसिपल्स होते हैं जिनमें सिलेक्शन है एक, दूसरा ग्रेडेशन, तीसरा प्रेजेंटेशन और चौथा क्या है, ये सब जानते भी, तरीका भी ये होना चाहिए कि सबसे पहले क्या पढ़ा है, what to teach, उसको सेलेक्ट कर लो। फिर ग्रेडेशन, मतलब what what comes after what, पहले टेंस पढ़ाऊं कि पहले एक्टिव वॉइस पैसिव पढ़ाऊं, पहले नाउन पढ़ाऊं कि पहले प्रोनाउन पढ़ाऊं, ग्रेडेशन करना पड़ेगा ना। ग्रेडेशन मतलब कि एक लॉजिकल ऑर्डर में सेलेक्टेड टीचिंग आइटम्स को जमाना, वो हो गया। फिर प्रेजेंटेशन, टीचर ने पहले सेलेक्ट कर लिया, तो ये देख लिया कि मुझे पहले, अब मैं आपको डिसाइड कर रहा हूं और आपको मैं कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस भी ले रहा हूं कि भाई हम क्या पढ़ने वाले हैं, कौन कौन से स्टूडेंट हैं, और मैं पहले क्या पढ़ाऊंगा, उसके बाद क्या पढ़ाऊंगा, उसके बाद क्या पढ़ाऊंगा, ये टीचर को डिसाइड करना पड़ेगा ना। फिर ये तो डिसाइड कर लिया अपने, आज सिलेक्शन ग्रेडेशन कर लिया, सिलेक्शन तो अपने को बोर्ड ने करके दे दिया, आरपीएससी ने करके दिया, भाई तो ये ये पढ़ाना है, इंग्लिश में तुम्हें ये चीजें पढ़ानी है। अब टीचर देखेगा कि वो पहले क्या पढ़ा है और बाद में क्या पढ़ा है। फिर क्लास में प्रेजेंटेशन करेंगे कि मैं कैसे उन चीजों को प्रस्तुत करूं, कैसे पढ़ाऊं, मैं आपको पीपीटी से पढ़ाऊं कि मैं बोर्ड पे पढ़ाऊं, ये सब चीजें देखनी पड़ेंगी। और पढ़ाने के बाद मैं क्या बोल रहा था आपको कि मैं आपका क्या लूंगा, टेस्ट लूंगा, जिसको आप इवैल्यूएशन कहते हैं, ठीक है ना। तो ये हो गया आपका टीचिंग मेथड्स। ये अच्छी यूनिट है, इस पे भी बीस बाईस क्वेश्चन आते हैं और इसमें ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, मतलब ये एक एक दिन की एक एक चीज है, एक दिन में खत्म हो जाएगा, एक दिन में खत्म हो जाएगा, एक दिन में खत्म हो जाएगा। ये एक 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 चार टॉपिक तो चार दिन अलग अलग, चार अलग अलग क्लास होंगी इसकी, ये इसकी चार अलग अलग क्लास होंगी, ठीक है ना। और ये तो मतलब कुल के दस पंद्रह बीस घंटे, बीस नंबर का है तो बीस क्लास मान लो, इसकी बीस क्लास में आपके मेथड्स हो जाएंगे, बीस बाईस क्लास के। ये पूरा सिलेबस आ गया दोस्तों। इसके बाद तो वो है कि तीन सौ मार्क्स का होगा, दो दो है ना, ढाई घंटे का टाइम होगा, वो सब कुछ है। सिलेबस में आ गया आप लोगों को। अब आप लोगों की क्या क्वेरीज हैं, क्या आप एक्सपेक्टेशन लेकर आए, क्या चाहते हैं, उस पर भी हम बात कर लें। जो आपके क्वेश्चन होंगे ना, आपके क्वेश्चन से हमारे ऑनलाइन वालों को अपने आप समझ में आ जाएगा, आप उनका रिप्रेजेंटेशन कर रहे हो और मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, आपको पढ़ा रहा हूँ, मतलब उनको अपने आप पढ़ाया जा रहा है, वो अपने आप देख लेंगे वहां पे। तो कुछ एक्सपेक्टेशन लेकर आए आप, किस उम्मीद से आए, आप दो से जानते भी नहीं थे, तो आप कैसे आए यहाँ पर, कुछ बताना चाहेंगे आप कि कौन सा इंस्टीट्यूट लिटरेचर के लिए ठीक रहेगा, तो वहाँ आपको जेनिथ का नाम मिला, इसलिए आप यहाँ आ गए, ठीक है, ठीक है। और इंग्लिश भी बाइलिंगुअल में चाहिए आपको, ये तरीका सही है पढ़ाने का अपना, जो पढ़ा रहा हूँ तरीका सही है इंग्लिश का, तो बस सब चीज़ें इंग्लिश में लिखी मिलेंगी आपको यहाँ, हम जो लिखेंगे वो भी इंग्लिश में लिखेंगे, बट समझने का काम जो होगा ना हमारा वो बाइलिंगुअल हो, समझने का, लेकिन लिखेंगे हम लोग इंग्लिश में। रीजन क्या है कि एग्जाम में क्वेश्चन भी किस में आएगा, इंग्लिश में आएगा। आप दोनों जानते हैं एक दूसरे को पहले से, आप दोनों साथ में आई हैं, सर्च आपने किया, आपने किया, सर्च आपने किया, अभी भी आप मोबाइल पे थोड़ी बिजी सी लग रही हैं। आपका क्या नाम, आपका नाम वापस भूल गया मैं, बबीता और दिगेश्वरी, हाँ। तो ये चलिए बात होगी कैसे आए आप दोनों, मतलब ऑनलाइन सर्च किया आपने तब आप आए। तो बबीता जी कुछ एक्सपेक्टेशन यहाँ लेकर आए कि एक तो बाइलिंगुअल में हमें पूरा समझ में आ जाए, समझ में आना चाहिए, वो तो खैर सबकी उम्मीद रहती है, और कुछ जिन पे मुझे काम करने की जरूरत है आपके साथ में।
एक होता है ना कि सर हम दूर से आए हैं, क्योंकि ऑफलाइन क्लास लेना, घर वालों को मनाना, तैयार करना, एक कहानी होती है स्टूडेंट के पीछे, उसके एक स्टूडेंट की कहानी होती है। जब स्टूडेंट जुड़ते हैं ना, हमसे चार महीने पढ़ते हैं और जब उसके बाद भी जुड़े रहते हैं तो बताते हैं कि सर हम ऐसे आए थे, ऐसी बात हुई थी, ये हुआ था, हम ऐसे पढ़ाते हैं, ऐसे बात करते हैं, बच्चे ऐसे बात करते हैं। तो मुझे ना बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज़ें लगती हैं वो, और उम्मीदें बहुत होती हैं आप लोगों की। टीचर उस पर खरा उतरना चाहिए और तभी वो आपके दिल में बैठेगा, तभी आप उसको फॉलो करेंगे। तो कुछ ऐसी और कोई स्पेसिफिक आपकी डिमांड या कुछ ऐसी कुछ एक्सपेक्टेशन बबीता जी? ठीक है, उसके लिए आप ना जब पढ़ोगे आओगे, अब नाम पता लग गया पढ़ा, अब तक नाम ही नहीं पता था कौन पढ़ाएंगे, तो अब आप उसके बारे में सर्च करोगे, यार ये बंदा है कौन, कैसे पढ़ाता है, कौन कौन पढ़ा हुआ है, कहाँ ये इसे फेंका फांकी कर रहा है क्या कि मैं वहाँ पढ़ा रहा हूँ वहाँ पढ़ा रहा हूँ, ये हकीकत है कि नहीं है। तो आपस में जब बात करोगे, औरों से बात करोगे तो पता चल जाएगा आपको। आप दिगेश्वरी जी,
मैंने ना सेल्फ स्टडी, मैंने ग्रेजुएशन के बाद सेल्फ स्टडी की।
ग्रेजुएशन के बाद बी एड में सेल्फ स्टडी करी,
नहीं, जो भी नॉर्मल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स आते हैं ना,
अच्छा और भी एग्जाम दिए आपने कुछ? हाँ ठीक है,
उसके लिए सेल्फ स्टडी की है। और ऑफलाइन अभी ऑनलाइन में मैंने कोई सब्सक्रिप्शन वगैरह किसी का नहीं लिया, जो यूट्यूब पे मटेरियल अवेलेबल था
वही ठीक है,
इंटरेक्शन होता है वो ज़्यादा अच्छा
बहुत फर्क पड़ता, बहुत फर्क पड़ता।
और फिर यहाँ जीके जो है वो बाइलिंगुअल है, मैं परिष्कार में भी गई थी।
अच्छा गए थे आप, हाँ
हाँ, वहाँ पे कुछ समझ नहीं आया, फिर वो हिंदी में पढ़ा रहे थे, सेंसस पढ़ाए थे।
जी जी जी, यहाँ दोनों मिल जाएंगे, मिल जाएंगे। अगर वहाँ इंग्लिश पढ़ते शायद वहाँ मैं ही पढ़ाता इंग्लिश तो शायद, बट अब पता नहीं कैसे क्या रहेगा, मैं यहीं कंटिन्यूस पढ़ाऊँ। एस एम एस कोचिंग है एक, एक परिष्कार दोनों जगह पढ़ाया था। यहाँ मेरा ऑनलाइन क्लास रहती थी, ऑफलाइन हम लोग अभी इस बार शुरू कर रहे हैं क्योंकि स्टूडेंट की डिमांड थी कि भाई ऑफलाइन साथ ना हमें ऑनलाइन एक्सेस भी मिल जाए, जो वहाँ नहीं मिल पा रहा था उनको वो यहाँ मिल जाएगा। मैं यहाँ पढ़ा रहा हूँ, मेरे एक्सेस आपको उससे मिल जाएगा। हाँ आप कुछ कहना चाह रहे हैं ज्योति जी कई देर से?
तो समझ में
अभी जो पढ़ाया वो सही था या वो ठीक है? इंग्लिश में मैं बताऊँ आपको हकीकत, आपको थोड़ी देर में पता चल जाएगी, जैसे आपको भी पता क्लास बैठो पता चल जाएगा। इंग्लिश में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है दोस्तों, या तो किसी को इंग्लिश आती नहीं है, और जिसको थोड़ी बहुत आ जाती है ना वो किसी को समझता नहीं है। ये बहुत बड़ा कलेश है हमारे साथ में। इंग्लिश के टीचर देखो तभी हाई फाई ज़्यादा रहते हो, ऐसे पता नहीं क्या दिखा देंगे कर देंगे, आपको ऐसा कहीं कुछ महसूस नहीं होगा। अभी शुरू में ऐसा लगेगा कि है ना, कई उम्मीदें होती हैं आपकी, कई सपने होते हैं, और आप चाहते हो कि वो सपने और उम्मीदें पूरी हों क्लास में, वो होंगी, लेकिन थोड़े दिनों बाद आप देखोगे कि आप बिल्कुल वो सब खत्म हो जाएंगी और जैसा टीचर करा रहा है ना वैसे आप करने लग जाओगे। वो पाँच सात दिन का थोड़ा सा पीरियड रहता है, उसमें वो रहेगा, तो वो बेफिक्र हो आप, वैसा ही रहेगा सब कुछ। आपका क्या नाम बताया आपने? हेमंत। हाँ हेमंत, आप कुछ एक्सपेक्ट करके आए ग्रेड फर्स्ट के हिसाब से?
तो आप तो मतलब पहले सेट हो गया है, कोई दिक्कत नहीं आया आपको, तो दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है मतलब, ठीक है। वो भी होता है ना कि यार मुझे तो पढ़ना ही आपसे, एक वो भी होता है पढ़ना ही आपसे। जैसे कई स्टूडेंट अब जुड़ेंगे आपसे दो चार पाँच दिनों में, ऑन is blindness वगैरह, मैकबेथ, तो ये सब कुछ ले पढ़ लिया होगा आपने, वेस्टलैंड पढ़ ली होगी, हाँ। अब वो चीज़ें यहाँ पूरी प्रॉपर मिलेंगी आपको, वहाँ टुकड़ों में है या पूरा प्रॉपर मिलेगा। आपका नाम है सचिन, हाँ सचिन शर्मा। सचिन जी आप कुछ एक्सपेक्ट ऑनलाइन से आप जुड़ रहे हो, तो ऑनलाइन से मतलब फ़ायदा हो रहा है मतलब ना कुछ। पहले हम लोग ऑफलाइन ही जुड़ते थे, अब ऑनलाइन देख करके कई लोग आते हैं, कुछ जालोर से, बीकानेर से, सबने वहाँ क्लास लो, बहुत सारे उन्होंने कोर्स भी खरीदा हुआ है ऑफलाइन वाला। यहाँ एक फ़ायदा होगा, एक मिनट, ये फ़ायदा होगा कि आपको ऑफ ऑनलाइन वाला कोर्स लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो इसके साथ ही मिल जाएगा, वो इसके साथ ही मिल जाएगा। नोट्स ऑफलाइन आए तो यहाँ आपको उसकी वहाँ पे तो पी डी एफ मिलती है, यहाँ फोटो कॉपी करा के हम खुद दे देंगे आपको। और वैसे मेरी किताब है इंग्लिश की, उसमें क्या है कि आपको नोट्स लेने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। यहीं जब आप दो चार दिन आएंगे, ये एक सामने इसी गली में जस्ट सामने आशीर्वाद पब्लिकेशंस है, उस पर मेरी किताब मिलती है, वो आप ले सकते हैं। सब्सक्रिप्शन नहीं करती हैं आप, आप नहीं करते सब्सक्रिप्शन या ऐप खरीदती नहीं है, तो मेरा चैनल तो कर लेना प्लीज़, ठीक है <laughs> आना, उस पर इंग्लिश की आपको ऑथेंटिक क्लास मिल जाएंगी। आज ही जाते आपको करना है। और आप क्या पढ़ के आओगे पहले बताओ, किस पे बात, कंफ्यूजेबल वर्ड पढ़ के आओगे या ईडियम्स पढ़ के आओगे? ईडियम ज़्यादा सही लगेगा आपको शायद। पहला वीडियो पार्ट वन उसका आज देखो आप, चालीस पचास क्वेश्चन होंगे, ईडियम्स पढ़ लो कि सर हमने वही लिख लिया, उसको नोट्स बनाओ खुद ही लिख करके, ठीक है ना। ईडियम्स पढ़ के आओ, फिर idiom part two, part three, part four, वो साइड बाय चलने दो, इधर में ग्रामर चलती रहेगी अपनी, उधर आपके वोकैब तैयार हो जाएगी, ठीक है ना। कुछ स्टूडेंट और जुड़ जाएंगे, दो हैं आप, जब दस बारह स्टूडेंट ग्रेड फर्स्ट के हो गए, दस पंद्रह इसके हो गए, तो हम लोग एक घंटा क्लास आपकी अलग से लिटरेचर की कर देंगे। वैसे बार तो कॉमन चलेगी, लिटरेरी टर्म्स और वो तो कॉमन ही चलेंगी, उसका लिटरेचर आपका अलग हो जाएगा, इनका इंडियन राइटर्स को पढ़ना है वो अलग हो जाएगा। कल से हम लोग पढ़ना शुरू कर दें डिटर्मिनर्स, फिर कोई दिक्कत थोड़ी है आप लोगों को? टाइमिंग को लेकर कोई इशू आपका? ठीक है, चार बजे वाला टाइम, अब वो अपन आगे पीछे आधा घंटा एक घंटा पहले कर सकते हैं। और वैसे जनरली मेरी सुबह क्लास सात से दस वहाँ रहती है परिष्कार में, लेकिन अब वो पता नहीं इस बार कैसे कंटिन्यू कब होगा क्या होगा, जब तक वहाँ नहीं तब तक तो हम कैसे भी मोल्ड कर सकते हैं। बट अधिकतर जो स्टूडेंट आप भी शायद शाम को आना चाहती हैं, मेरे एक दो स्टूडेंट ग्रेड फर्स्ट के और आएंगे अभी कल परसों में, वो भी शायद शाम का टाइम चाहते हैं, क्योंकि उन्होंने उधर सुबह को जी के कहीं ज्वाइन किया, किसी कुछ और किया, तो शाम को इधर आ जाएंगे, ठीक है ना। कल मैं डिटर्मिनर्स पढ़ाऊंगा, डिटर्मिनर्स भी आप पढ़ के आ सकते हैं। वैसे उसकी भी क्लास आप के टी सर इंग्लिश करके डालेंगे, मेरे को आप इस नाम से यूट्यूब पे या सर्च कर सकते हैं, के टी सर इंग्लिश, अभी नाम लिखा था थोड़ी पहले हमने शायद, तो इस नाम से एक पर्सनल चैनल तो है ही इंग्लिश का, बाकी मेरी क्लास इसी नाम से सृजन इंस्टीट्यूट पे मिलेंगी जो इन्हीं का एक पार्ट था, और आपको ई जेनिथ पे मिलेंगी, ठीक है ना, इसी इसी नाम से। तो वहाँ डिटर्मिनर्स की पाँच छः क्लासेज हैं, वहाँ पढ़कर आओगे तो वो भी आपको समझ में आ जाएगा। तो कल हम लोग डिटर्मिनर्स पर बात शुरू करेंगे, आप पढ़ के आना, मुझे बातें बताना, ठीक है ना। तो I hope शुरू शुरू में होगा शायद, है ना, तो शुरू में होगा ये। आपने सब्सक्राइब भी कर रखा है आपने तो ना, शुरू वाला आपने पहले कर रखा है, अभी किया है, ठीक है, शुरू शुरू में होगा ना, हाँ ठीक है। ये बुक बुक का है, इस बुक देख लेना। और एक आप वो पूछ रहे थे क्या नाम उसका, आ, कट ऑफ क्या जाएगी, तो वो शायद कल ही डाला है मैंने अपने एक, एक कोई अभी एक रीट में क्वेश्चन आया था कि पहला ओ टी टी चैनल कौन सा है, है ना, द चौक करके कोई ओ टी टी चैनल है इंडिया का, तो उन्होंने हमें इन्वाइट किया था कल कि सर आप बताओ, बच्चे बड़े कंफ्यूज हैं आप भी है कि कट ऑफ क्या जाएगी क्या नहीं जाएगी। तो जनरल में आप ओ बी सी में नाइन्टी एटी एट के आसपास सेफ है क्वेश्चन, ज़्यादा हो रहे होंगे इससे, है नाइन्टी एटी एट के आसपास ओ बी सी। और चाहे ओ बी सी में महिला और पुरुष का तो कोई चक्कर है नहीं, क्योंकि लड़कियां ज़्यादा हैं। आज देख लो रेशो आप, तीन लड़कियां हैं दो लड़के हैं, तो इंग्लिश में लड़कियां ज़्यादा होती हैं, तो वो फ़ायदा लड़कियों को नहीं मिलेगा लड़की होने का, वो फ़ायदा नहीं मिलेगा कि सब लड़कियां हैं तो हमें कुछ अलग से मिलेगा, बच्चा लड़कों को मिलना चाहिए वहाँ तो। ऐसा खूब होता है, पैंतालीस लड़कियाँ हैं बारह लड़के हैं केवल क्लास में, यही होता है, ठीक है ना जनरली। तो आप लोग अपने साथियों को बता दें, जो आपके साथी पढ़ना चाहते हैं उनको भी कह दें क्लास शुरू हो गई, ठीक है ना। जो आपके साथी हैं जो कॉन्टैक्ट्स में हैं उनको बताना शुरू कर दें, और कल से क्लास शुरू करते हैं, ठीक है ना। डिटर्मिनेंट्स पढ़ाऊंगा कल से, हम चार बजे मिलते हैं हम लोग, ठीक है ना। तो thank you so much. हाँ,
सर, मटेरियल जो आप पढ़ाओगे ये और
कुछ नहीं लेना, कुछ भी लेने की जरूरत नहीं है, बस एक किताब ले लेना, उसमें बहुत सारे एक्स्ट्रा क्वेश्चंस वो आप ले सकती हैं, वो बहुत स्टैंडर्ड है, ठीक है ना। और आने वाले टाइम में ग्रेड सेकंड किताब भी अलग से आ जाएगी, कोई मैटर लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और मैं विश्वास कर, पिछले पेपर जितने सब क्लियर होंगे आपके, जो पढ़ा रहा हूँ ना मैं, सब कुछ क्लियर हो जाएगा उस। और क्या चाहिए आपको, दो हज़ार दस से लेके अब तक के सारे क्वेश्चन आपको मिल जाएं और वो सारे अपने पढ़ाए हुए से कर लें आप, और क्या चाहिए, what else you need, getting my point? कोई जरूरत ही नहीं है फिर आपको, मजा आने वाला है, सारा काम मैं करूंगा, आपको तो केवल जो पढ़ा है उसको पढ़ना है। इसी लैंग्वेज पढ़ेंगे, बाइलिंगुअल चलता रहेगा तो समझ में सब कुछ आएगा। एग्जाम में चूंकि इंग्लिश में आता है तो लिखा हुआ आपके पास किस में होना चाहिए, इंग्लिश में, समझ में पूरा जाना चाहिए, ठीक है ना। सब कुछ मिलेगा, पी डी एफ नोट्स, ये सब कुछ, सब बैकअप मिलेगा, सारी क्लासेस मिलेंगी, ठीक है ना। फीस वगैरह भी एक दो दिन पढ़ के देख लो आप लोग, फिर वो पूछ लेना, ठीक है ना। तो वो भी सब कुछ आपका, मतलब कुछ दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है ना। नहीं, ये अपन जो फीस लेंगे वो इसकी लेंगे। अगर वो जी के चलेगा यहाँ पे, अगर जी के चला ग्रेड फर्स्ट का, जैसे कॉमर्स चलती है, सब कुछ चलता है, तो वो तो बाकी बाकी सारे पॉइंट हो ही जाएंगे आपके। तो मैं तो कहता हूँ ज़्यादा अच्छा है कि अगर आप ऑलमोस्ट सेम ही है वो मिल जाएगा आप। अगर आप ग्रेड सेकंड भी ज्वाइन करना चाहते हो ना, तब तो सारा एक हो जाएगा, चार पाँच हज़ार एक्स्ट्रा देके अगर अपन ग्रेड सेकंड पढ़ लें, ठीक है ना, तो सारा ही कवर हो जाएगा आपको। फिर तो ग्रेड फर्स्ट सेकंड थर्ड सारे दे सकते हो आप, तो मेथड ही पढ़ लिए, सब पढ़ लिया अपन ने, ठीक है ना। बाकी फिर अगर अलग करना चाहो तो वो देख लेना, वो ज़्यादा कोई बड़ी इसमें इंग्लिश अलग से आती भी नहीं। ग्रेड सेकंड कुछ पॉइंट्स हैं उसमें, है ना। और कुछ कोई डाउट्स? ठीक है ना। Nice meeting you, let's start to crack the exam. अच्छा करना है। और जब एक बात देखो, हमारे इंग्लिश पढ़ने से मैं अधिकतर मैं एक्सपीरियंस बता रहा हूँ कि आप इंग्लिश में इतना इंटरेस्ट लेने लग जाओगे जिससे नुकसान हमें होता है हमेशा। इस बार मैंने खूब कोशिश की थी कि नुकसान ना हो, बच्चों ने कोशिश भी की, मेरा साथ दिया, पर नुकसान ये होता है कि आप केवल इंग्लिश ही पढ़ने लग जाते हो, फिर जी के पढ़ना छोड़ देते हो। उस पर भी बराबर फोकस करना, क्योंकि वो मैं नहीं करा रहा। आप देखना कि मेरी जिम्मेदारी किसकी है, इंग्लिश की। वहां एक परसेंट कुछ नहीं करना आपको, ना कोई बुक लानी, ना कोई पेज लाना, कुछ भी नहीं लाना। लेकिन जीके को आपको अभी से शुरू करना है। अगर आप इसको तीन घंटे दे रहे हो तो दो घंटे उसको भी देना है, समझ रहे हैं आप लोग। वो सारा काम आपको अभी से शुरू कर देना है और पढ़ना शुरू कर दो, दो चार घंटे दो चार घंटे अभी से घर शुरू करोगे तो मजा आएगा, ठीक है। Thank you so much, nice meeting guys, see you tomorrow.